हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है पगला एक्सप्लेन चैनल पे। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि गोचंग ने एक और बंदे की बलि चढ़ा दी थी, इसीलिए एपिसोड की शुरुआत में हम लोग जाओ के क्लैन वालों को देखते हैं जो उसे ढूँढने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बेइंतहा ढूँढने के बावजूद उसे उसकी बॉडी नहीं मिलती है। और तभी एक बंदा उन्हें बुलाता है तो फिर उन्हें जाओ की बॉडी मिलती है जो कि पूरी अधमरी हालात में थी, जैसे कि उसकी सारी एनर्जी को चूस लिया गया हो। अब ये लोग फैसला करते हैं कि इन्हें जाओ को इंसाफ दिलाना पड़ेगा और इनका सबसे पहला संदिग्ध यानी कि सस्पेक्ट सुकिंग बनती है, क्योंकि वही आखिरी बार जाओ के साथ देखी गई थी। अब ये लोग भागते हुए संदिग्ध के पास जाते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। हालांकि सुकिंग साफ मना करती है कि उसके साथ क्या हुआ उसके बारे में उसे कुछ भी नहीं पता है, और वो उनसे कहती है क्या तुम्हारे पास कोई सबूत भी है, जिसपे तुम्हें लोगों को तो पता ही है कि ताकतवर लोगों के कहे गए शब्द ही सबूत बन जाते हैं, वैसा ही यहाँ पे हो रहा था। वह भी बात को बहुत ज्यादा बढ़ता हुआ देख के सुकिंग की ट्विन सोल बाहर निकलती है, जो कि उसे कहती है कि यहाँ पे मास्कर मचा दो, जो हत्या चढ़े उसे मार दो, जिसके बाद हम लोग यहाँ से भाग निकलेंगे। अब उसी टाइम पे वहाँ पे उनकी होली एकेडमी का एक सीनियर डिसाइपल आता है, जो कि सुकिंग से कहता है कि उसके अंदर डिमोनिक सक्सेसर के लक्षण देखे गए हैं, इसीलिए वो उसको ऐसे ही जाने नहीं दे सकता है जब तक वो अपनी इनोसेंस को प्रूफ नहीं कर देती है। वहीं पे सुकिंग को इसे घंटा फर्क नहीं पड़ता था और साफ मना कर देती है, लेकिन उसी टाइम पे वो सीनियर सुकिंग के ऊपर अटैक कर देता है, जिसको सुकिंग मुश्किल से ही रोक पा रहे थे क्योंकि उसकी कल्टीवेशन बहुत ज्यादा थी। वहीं पे सीनियर सुकिंग से कहता है कि तुम्हें सी ऑफ कॉन्शियस को दिखाना ही पड़ेगा, अगर तुम खुद से नहीं करोगे तो मैं जबरदस्ती कर लूंगा। सी ऑफ कॉन्शियस एक तरह के लाई डिटेक्टर की तरह काम करेगा। बेसिकली वो इन लोगों की मन की बात जान लेगा कि सुकिंग क्या सोच रही है और उसके दिल के अंदर क्या राज बसे हैं। अब स्क्रिप्ट के मुताबिक वहाँ पे गोचंग एंट्री मारता है और क्योंकि इन लोगों को अभी ये नहीं पता था कि गोचंग सुकिंग का ही आदमी है, तो उनमें से एक बंदी सुकिंग से कहती है कि गोचंग यहाँ पे काफी ज्यादा फेमस है, इसलिए अब उसे सजा मिलके ही रहेगी। वहीं पे गोचंग को जैसे ही पता चलता है कि ये डिमोनिक सक्सेसर वाला नाता सुकिंग के साथ निपटा हुआ है, तो वो सुकिंग से पूछता है तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। इस पे सुकिंग बताती है कि वो उसे ढूंढने के लिए आई थी और गोचंग सुकिंग को अपनी चिंता दिखाने लगता है कि उसे ऐसे ही यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, यहाँ पे वो उसके लिए खतरनाक हो सकता है। और उन सभी लोगों की आंखें बाहर आ जाती हैं ये जान के कि गोचंग सुकिंग का ही कोई लेना देने वाला है। फिर गोचंग उन्हें बताता है कि ये मेरी ही मेड है, तुम लोग इससे क्या पूछताछ कर रहे थे, क्योंकि गोचंग इतने समय पूरे इलाके में भैया जी हो रखा है तो सभी लोग उसे डरने लगते हैं और कहते हैं कि ये बस एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। लेकिन अब सुकिंग शुरू हो जाती है और वो आंसू बहाते हुए गोचंग को बताती है कि ये लोग जबरदस्ती उसे फोर्स कर रहे थे और इसे डिमोनिक सक्सेसर बनाए दे रहे हैं, जबकि उसने कुछ किया ही नहीं है और जबरदस्ती उसकी सी ऑफ कॉन्शियस के ऊपर इन्वेस्टिगेट करना चाहते थे। अब ऐसे उन लोगों की फट जाती है और वो लोग कहते हैं कि ये बस एक गलतफहमी है, उन्हें ये नहीं पता था कि वो गोचंग की मेड है। वहीं गोचंग आगे से कहता है कि ये किस तरह की बकवास है, अगर कोई मुझसे नाता रखता है तो ये सब कुछ गलतफहमी है। इसके बाद वो सुकिंग से कहता है कि अपना सी ऑफ कॉन्शियस रिलीज करो। वह फिर ट्विन सोल तो मना करती है, लेकिन सुकिंग गोचंग का कहना कहाँ टाल सकती थी और वो अपने अपने कॉन्शियसनेस को रिलीज़ कर देती है और गोचंग उन लोगों से कहता है कि आओ और आके इन्वेस्टिगेट कर लो, लेकिन वो सभी लोग मना कर देते हैं, क्योंकि उन्हें अच्छे से पता है कि गोचंग के आसपास रहने वाले लोग कभी भी डिमोनिक सक्सेसर से कोई भी नाता नहीं रख सकते हैं। वहीं पे गोचंग भी अपनी पावर को रिलीज़ करते हुए उन्हें धमकाता है और कहता है कि अगर ये सच में कोई डिमोनिक सक्सेसर से नाता रखती है तो मैं इसका हिसाब खुद कर दूँगा, लेकिन अगर इसका कोई फ़ायदा उठा के उसे बुली करने की कोशिश करता है तो वो उन लोगों को बहुत ज़्यादा मारेगा। अब इसके बाद गोचंग सुकिंग को लेता है और वहाँ से तुरंत खिसक लेता है। अब इसके बाद हम लोग सुकिंग और गोचंग को देखते हैं, जहाँ पे सुकिंग गोचंग का कपड़ा पकड़ लेती है और उसे कुछ कहना चाहती थी। वो गोचंग को बताती है कि उसने गोचंग से झूठ बोला है। गोचंग पूछता है किस बारे में। इस पे सुकिंग बताती है कि ये झूठ कि वो यहाँ पे उसे ढूँढने के लिए आई थी। इस पे गोचंग उसे कहता है कि तुम्हारा शुरुआत से ही इरादा मुझसे मिलने का नहीं था। इस पे सुकिंग आगे से कहती है कि मुझे पता है कि मैं तुम्हारे दिल में कोई भी जगह नहीं रखती हूँ और वैसे भी तुम्हारे इर्द गिर्द तो सेलेस्टियल बीटी घूमती रहती है तो फिर मेरी क्या ही औकात है। इस पे गोचंग सुकिंग की ठुड्डी पकड़ता है जस्ट लाइक अ रोमांस और उससे कहता है कि तुम कब इतना ज़्यादा एरोगेंट और बोल्ड हो गई कि मेरे खिलाफ इस तरीके से बोलने लगी, शायद से मुझे तुमसे निपटना चाहिए। इस पे सुकिंग खुद ही चिपकते हुए कहती है कि हाँ मुझसे निपट लो, जिसे गोचंग हैरान होता है कि इसे क्या हो गया। वह पे ट्विन सोल सुकिंग से कहती है कि उसके इतने करीब मत जाओ, नहीं तो वो तुम्हें बर्बाद कर देगा। जिसपे सुकिंग भी लाइक
मैं बर्बाद होना चाहता हूँ।
वह गोचंग सुकिंग से अपने पैर मोड़ लेता है और उसे कहता है कि तुम कब इस तरीके से चीज़ें सीखने लगी, मुझे ये सब कुछ सहन नहीं होता है, तुम तो बिल्कुल मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करने लगी हो। और ट्विन सोल उसके ऊपर हंसने लगती है, ये कहते हुए कि देखा कदम बढ़ाया, लेकिन इसके बावजूद जोकर की तरह तुम्हें रिजेक्ट कर दिया। अब सुकिंग को इसे गुस्सा आ जाता है और वो डायरेक्ट गोचंग से पूछ लेती है कि अगर मैं डिमोनिक सक्सेसर हूँ तो तुम मेरे साथ क्या करोगे। इसे ट्विन सोल हैरान होती है, जिसपे गोचंग सीरियस होकर कहता है डिमोनिक सक्सेसर, और गोचंग उसे कहता है कि बिल्कुल मैं तुम्हें मार दूँगा ताकि मैं तुम्हें रोक सकूँ लोगों को नुकसान पहुँचाने से। अब इसे सुकिंग अपनी मुट्ठियाँ भींच लेती है। मैं ये सब कुछ इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि तुम समझ सको कि सुकिंग को कितना बुरा लग रहा है। और वो मुस्कुराते हुए गोचंग से कहती है कि वो बहुत ज़्यादा हार्टलेस है, लेकिन इसके बावजूद गोचंग से हाथों मरने से कोई भी इतनी बुरी बात नहीं है। लेकिन गोचंग उसके कंधे पे हाथ डाल लेता है और उससे कहता है कि तुम्हें मारने के बाद मैं इस कनेक्शन से भाग नहीं पाऊँगा, शायद से मुझे तुम्हें बाद में कंपनी देनी पड़ेगी। बेशर्मी देख रहे हो इसकी, ये सुकिंग से आसान शब्दों में कह रहा है कि तुम्हें मारने के बाद मैं तुम्हारे बिन जी ना पाऊँगा और मैं खुद को भी मार लूँगा। वहीं पे गोचंग की इस बात से उसका दिल फिर से बहल जाता है और वो फिर से गोचंग पे फिदा हो जाती है। अब इसके बाद हम लोग डीमन रियलम को देखते हैं, जहाँ पे एक और बंदा रिकार्नेट होने वाला था। हम देखते हैं कि वो चिल्लाते हुए उठता है, ईशा तो मुझे नहीं मार सकती। उसी पे उसकी सर्वेंट उसे कहती है कि वो इस तरीके से एम्प्रेस का नाम नहीं चिल्ला सकता है, अगर किसी ने सुन लिया तो फिर उसकी बोटियां उड़ा दी जाएँगी। वो बंदा अपनी सर्वेंट से पूछता है कि मैं हूँ कौन और मैं कहाँ पे हूँ। अब इसके बाद हमें थोड़ी सी जानकारी मिलती है। दरअसल इसका नाम जूबूफान है, जो कि डीमन एम्परर का सगा बेटा है और इसकी बचपन की दिलरुबा ने इसे मार दिया था, जिसके बाद ये यहाँ पे सीम नीम के साथ दोबारा रिकार्नेट हो गया। और हाँ, अब इसकी बचपन की दिलरुबा डीमन रियलम की महारानी बन चुकी है। अब इसके बाद वो अपनी सर्वेंट से कह देता है कि किसी को बताना नहीं कि मैं जाग उठा हूँ, नहीं तो दोनों की कब्र एक साथ अगल बगल में खोदी जाएगी। वहीं पे वो अपने मन के अंदर सोचता है कि छह हज़ार सालों में इतना सब हो गया है, मेरे दिलरुबा ने मुझे क्यों मार दिया, मुझे इस बारे में काफ़ी अच्छे से इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा। और वो अपने मन के अंदर यही सोचता है कि तुम मेरी पिछली ज़िंदगी की दिलरुबा थी, लेकिन इस ज़िंदगी में नहीं। अब इसके बाद हमें मोचल अकेडमी को दिखाया जाता है। ये वही अकेडमी है जहाँ पे सब कोई जाने के लिए बैटलफील्ड के अंदर कूद रहा था। वहीं पे कई सारे लोग थे जो कि यही उम्मीद लगाते हुए आ रहे थे कि यहाँ पे आ जाने के बाद ये लोग कम से कम हेवनली गॉड रियलम को अचीव ही कर लेंगे। अब इसके बाद हम लोग एक बंदे को देखते हैं जिसकी उम्र पचास साल थी। अब ये फिर भी अकेडमी के अंदर आया हुआ था, जबकि एज इतनी नहीं होनी चाहिए थी। इसीलिए एल्डर उसके ऊपर चिल्लाता है और उसे कहता है कि भाग जाओ यहाँ से, तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि मैं इतने गुस्से में नहीं हूँ, नहीं तो तुम्हारी मैं हड्डियाँ तोड़ देता। वहीं पे वो बंदा वहाँ से जाता तो है, लेकिन बेइज्जती करते हुए कि ये घटिया अकेडमी एक बंदे को नहीं ले सकती है और साथ ही में वो अकेडमी के अंदर थूक भी देता है। अब इससे एल्डर को आ जाता है गुस्सा और वो उसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि साला तुमसे कितने कहा कि तुम यहाँ पे विमल खा के थूक सकते हो और वो उसे दुनिया से ही मिटा देते हैं। अब इसी लफड़े के बीच में हम दो भाई बहनों को देखते हैं, जिनमें से बड़े भाई का नाम था किंग लैन और छोटी बहन का नाम था किंग शाओई। वहीं पे शाओई ये चीज़ के देख के काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है कि ये लोग अकेडमी के अंदर थोड़ी सी बहस करने पे भी साला दुनिया से मिटा देते हैं और वो डर के मारे यहाँ से वापस जाना चाहती थी। हालाँकि लैन उसे कहता है कि उसके पास अच्छा टैलेंट है, इसीलिए उसे पक्का अकेडमी के अंदर पोजीशन मिल जाएगी, जिससे वो लोग अपने ग्रैंडपा का भी बदला ले पाएँगे। खैर वो लोग इसी बारे में सोच रहे थे कि उसी टाइम में वहाँ पे गुचंग आता है, जो कि अपने ड्रैगन के साथ आया था। और मैंने पहले नहीं बताया, लेकिन गुचंग का ड्रैगन बहुत बड़ा है। वहीं पे गुचंग जैसे ही वहाँ पे आता है तो वो डायरेक्ट एल्डर से जाके बात करता है और एल्डर उसे तुरंत अंदर जाने को कहते हैं एक्सेशन के तौर पे, क्योंकि गुचंग की क्वालिटीज हर किसी को ही पता है। तो फिर गुचंग भी शुक्रिया कह के साइड में आ जाता है। सोकिंग उसे पूछती है कि वो लोग अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं, तो गुचंग बताता है कि जरा देखने तो दो, यहाँ पे कुछ लोगों के पास कमाल का टैलेंट हो सकता है। अब इसके बाद हम लोग लैन और साओई को देखते हैं, जिसको एल्डर बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। बेसिकली साओ काफ़ी छोटी थी और उसके पास कल्टीवेशन का कोई भी टैलेंट नहीं था, यहाँ तक कि उसने शुरुआत भी नहीं की थी। वह भी लैन के पास कल्टीवेटेड करने के लिए स्पिरिचुअल रूट ही नहीं थी। हालाँकि लैन उनसे कहता है कि उसकी बहन काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली है, लेकिन एल्डर इस बात को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। लेकिन लैन अपनी जिद पे अड़ा रहता है कि हमें एक्सेप्ट कर लिया जाए। अब एल्डर को इसे गुस्सा आ जाता है और वो उन दोनों को भी मिटाने वाले थे, लेकिन गोचंग उन्हें रोक लेता है और गोचंग अपने पॉइंट्स को उनके साथ शेयर करने वाला था। अब इसे लोगों के पास पॉइंट आ जाएँगे और गोचंग के साथ होने से ये लोग अकेडमी के अंदर जा सकते थे। हालाँकि एल्डर उन्हें मना करता है कि इनको ऐसे मत एक्सेप्ट करो, इनके पास टैलेंट नहीं है। जिसपे गोचंग आगे से बताता है इनके पास टैलेंट भले ही ना हो, लेकिन इनके पास डिटर्मिनेशन है, यानी कि जुनून, और गोचंग को ये जुनून पसंद आया है। वहीं पे इसके बाद हमें साओई की लक वैल्यू दिखाई जाती है और यही है वो जुनून जो गोचंग को पसंद आया है। वहीं पे वो दोनों भाई बहन गोचंग को अपना भगवान मान लेते हैं और उससे कहते हैं कि वो उसे कंपनसेट ज़रूर करेंगे जो गोचंग ने उनके ऊपर एहसान किया है। गोचंग अच्छा भला बंदा बनते हुए कहता है कि मेरे सामने घुटने टेकने की ज़रूरत नहीं है। वहीं पे गोचंग मुस्कुराते हुए कहता है कि अरे अरे, ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे एक फ़ेमस एल्डर आते हैं और इनको तुमने पहले देखा होगा।
और इनका नाम हमें पता चलता है तो ये एल्डर ली है और ये जो चेकिंग कर रहा था टेस्टिंग, ये एल्डर वैंग है। वहीं पे वो गोचंग की तरफ देखता है तो गोचंग उसे ग्रीट करता है, लेकिन वो गोचंग को इग्नोर करते हुए उन दोनों भाई बहनों के पास जाता है और छोटी बहन को टच करते हुए बताता है कि इसके पास डिमोनिक बॉडी है, साथ ही में इनके पास सिकोंग फैमिली की कोई पावरफुल स्किल भी थी जो कि बताई जाती है। वहीं पे गोचंग भी आगे से नौटंकी करते हुए कहता है कि मुझे तो लगा था कि ये बेचारे गरीब बच्चे हैं तो मैं इनकी मदद करने के लिए आगे बढ़ा। वहीं पे एल्डरली आगे से कहते हैं कि मैं इन्हें लेके जा रहा हूँ भाई, तुम लोग अपना देख ले। वहीं पे वो दोनों भाई बहन जाने से पहले गोचंग से कहते हैं कि गोचंग ने जो उन्हें काइंडनेस दिखाई है वो उसे कभी भी नहीं भूलेंगे। जिसके बाद वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं और गोचंग उसे कहता है कि अच्छे से ट्रेनिंग करना और मुस्कुराते हुए सोचता है कि तभी तो तुम मेरी काइंडनेस को रीपे कर पाओगे। अब गोचंग यहाँ के बाद डायरेक्ट सीधा रेंगते हुए अकेडमी के पास जाता है ताकि वो एल्डर्स को ग्रीट कर सके। वहीं पे एल्डर्स को जैसे ही पता चलता है कि गोचंग उनसे मिलने के लिए आया है तो वो सभी आपस में बात करते हुए कहते हैं कि वो यहाँ पे क्या लेने के लिए आया है। इस पे एल्डरली आगे से बताते हैं कि उसने उन्हें उन दोनों बच्चों के साथ भी देखा था और वो काफी ज्यादा अच्छा है और उसकी पर्सनैलिटी काफी ज्यादा सही है। इस पे एक एल्डर आगे से कहता है कि उसने अपनी छोटी बहन की हड्डियां खींच के बाहर निकाली हैं, तुम्हें किस एंगल से लगता है कि उसकी पर्सनैलिटी अच्छी होगी। अब इसके बाद गोचंग अंदर आता है और उन सभी लोगों को ग्रीट करता है और वहाँ के दबदबे की वजह से भी गोचंग को ज्यादा परेशानी नहीं होती है और उन्हें समझ में आ जाता है कि गोचंग के पास अच्छी कल्टीवेशन है। वहीं पे एक एल्डर किताब के पीछे से कहते हैं कि कुछ बकने के लिए आए हो तो बक दो और तुरंत निकल लो। जिसपे गोचंग आगे से कहता है कि एल्डर ली सुई, आप तो इमॉर्टल अकेडमी में कुछ ज्यादा ही बेहतर कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि दोस्त इमॉर्टल पैलेस आपको अच्छे से ट्रीट नहीं करता है। इस पे एल्डर ली सुई उसे कहते हैं कि दफा हो जाओ, कोई जरूरत नहीं है। अब इसके बाद गोचंग आगे से नौटंकी करने लगता है कि वो तो दोस्त पैलेस का सक्सेसर है और वो तो अपने कॉमरेड्स, अपने फेलो डिसाइपल और हर किसी की मदद करता है, वो क्या इतना ज्यादा बुरा है। जिसके बाद वो अपनी सभी अच्छाइयां एक एक करके गिनवाने लगता है। जिसपे एल्डर उसे कहते हैं कि फालतू की बकवास नहीं, क्या लेने के लिए आए हो वो बताओ और चुपचाप चले जाओ। इस पे गोचंग अपने पास ही वही पेटल यानी कि पत्ती बाहर निकालता है जो कि याओताओ ने दी थी और वो लोग उस पत्ती को देख के हैरान हो जाते हैं क्योंकि उसके अंदर से लाजवाब पावर निकल रही थी, यहाँ तक कि उसके अंदर एलिमेंट ऑफ लॉ की भी पावर थी। एल्डर ली सुई तेजी के साथ आगे बढ़ते हैं और उस चीज को चेक करते हैं तो उन्हें पता चल जाता है कि ये डीमन रियलम से कोई नाता रखती है और सिर्फ एक ही बंदा गोचंग को उसके बारे में कुछ बता सकता है। लेकिन गोचंग वो अभी इस बारे में नहीं बताते हैं और उसे पूछते हैं कि तुम जियान के मास्टर से मिलने के लिए गए थे। गोचंग कहता है कि हाँ। एल्डर पूछते हैं उनके द्वारा पीटे नहीं गए, उन्होंने सुझाया नहीं तुम्हें। इस पे गोचंग कहता है क्या बात करते हैं आप, उन्होंने तो मुझे काफी ज्यादा अच्छे से पूछा और साथ ही में मुझे खैनी भी खाने के लिए पूछा, हालांकि मैंने मना कर दी। जिसपे एल्डर उसे कहते हैं कि यहाँ पे बेवकूफ लिखा है क्या, जो मैं तुम्हें लगता है कि तुम्हारी बातों पे यकीन कर लूंगा। खैर अब इसके बाद एल्डर गोचंग को उस पर्सन से मिलवाने के लिए लेके जाने लगते हैं जो गोचंग की मदद कर सकता है। गोचंग कहता है कि आप मुझे बता दीजिए कि वो कहाँ पे है, आपको चलने की जरूरत नहीं है। इस पे एल्डर उसे कहते हैं कि वो हर एक आदमी को लात मार के बाहर निकाल देता है, तुम किस खेत की मूली हो। इस पे गोचंग आगे से कहता है कि मैं किसी खेत की मूली नहीं, दोइस्ट इमॉर्टल पैलेस का सक्सेसर हूँ। जिसपे एल्डर उसे कहते हैं, चुप करो यार, साला तुम सक्सेसर बन गए, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम कहीं भी वाइल्ड कार्ड एंट्री मारते फिरोगे। अब इसके बाद एल्डर गोचंग को जानते हो कि इसके पास लेके जाते हैं डीमन रियलम की एम्परस याओ के पास, जिसने अपने बचपन के दिल रुबे की जान ले ली थी। वह पे एल्डर जैसे ही आते हैं तो वो अपनी पेटल को यानी कि वही पत्ती को बाहर निकालते हैं और उसे स्टोन की तरफ़ आगे बढ़ाते हैं, जिसपे वो स्टोन आगे से कोई भी हरकत नहीं करता है और ई याओ उसे अपना मास्टर कहती है। वहीं पे गोचंग जैसे ही उस पत्थर को देखता है तो फिर उसे याद आता है कि पुराना वाला गोचंग उसी के ऊपर बैठ के अपनी छोटी डिसेबल को देखा करता था और गोचंग को ऐसा लगता है कि ये पत्थर अब एक स्पिरिट बन चुका है। वहीं पे अचानक से उस पत्थर के अंदर से लाजवाब और बाहर निकलता है, जिसको डिमोनिक एनर्जी कहा जाता है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि उस पत्थर से या फिर किसी भी चीज़ से एक बंदा बाहर निकलता है, जो कि कहता है, पुराने दोस्त, तुम अभी तक सर्वाइव कर गए, लेकिन मुझे बाकी चीज़ें अब याद नहीं आ रही हैं। वहीं पे ईया उसे पूछती है, क्या तुम ठीक हो? जिसपे वो बंदा कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ। वहीं पे वो टकला वाला बंदा जो पत्थर से निकला था, वो कहता है कि मैं पूछ सकता हूँ कि ये पर्सन के पास ये टोकन यानी कि पत्ती कैसी है। लेकिन जैसे ही वो गोचंग की तरफ़ देखता है तो फिर उसकी आँखें फट जाती हैं, क्योंकि भाई साहब को गोचंग के अंदर पुराना वाला गोचंग दिखाई देता है, जो धर हरामी है। इससे वो टकला वाला बंदा काम के पीछे गिर जाता है और कहता है कि डीमन एम्परर अभी तक मरे नहीं है। याओ भी गोचंग की तरफ़ हैरानी से देखती है, जिसपे गोचंग एकदम शकल बना के कहता है, क्या कभी मर्द नहीं देखा क्या? वहीं पे एल्डर इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपनी पावर को रिलीज़ करते हैं और कहते हैं, डिमोनिक एम्परर अभी तक नहीं मरा, क्या इस कमीने का उससे कुछ लेना देना है? वहीं पे गोचंग को पता चल जाता है कि एल्डर लिसुई इसी बात का फ़ायदा उठा के उसे निपटाना चाहते हैं। अब इसके बाद ये टकला बंदा उठता है और कहता है कि भले ही ये दोनों दिखने में सेम है, लेकिन मास्टर अलग थे, बस इनके पास एक जैसा और है। इसके बाद वो बंदा अपना नाम बताता है तो इसका नाम है ओल्ड रॉक। वहीं पे ओल्ड रॉक गोचंग से पूछता है, क्या ताओ याओ ने तुम्हें मुझे ढूँढने के लिए बोला? इस पे गोचंग बताता है कि हाँ, ताओ ने मुझे बताया कि मेरी बॉडी के साथ जो गड़बड़ है शायद से वो आप मुझे ठीक करने में थोड़ी सी मदद कर सके। इस पे ओल्ड रॉक आगे से बताता है कि उसे खुद ही यकीन नहीं है कि वो ऐसा कर सकता है। तायो को शायद ऐसा लगा होगा कि वो मदद कर सकता है, इसलिए क्योंकि वो डिमोनिक एनर्जी से बिल्कुल भी इफ़ेक्ट नहीं होता है और ना ही कंट्रोल होता है, जबकि इसके बावजूद उसने अपने मास्टर के खून के दिल से खुद को भिगाया है। ओल्ड रॉक आगे बताता है कि शायद से ताओ को भी याद नहीं है कि वहाँ पे क्या हुआ था। ओल्ड रॉक आगे बताता है कि गोचंग जैसे भी कई सारे लोग पैदा होते हैं, लेकिन उनमें से गोचंग की तरह कोई भी एक्सेप्शन यानी कि अपवाद, हिंदी में यही मतलब है। अब ये अपवाद की मीनिंग समझते जाओ, तुम्हारे दादा गरीब, तुम्हारे पापा गरीब, लेकिन तुम अमीर बनोगे, इसको कहते हैं एक्सेप्शन, हिंदी में अपवाद। वहीं पे ओल्ड रॉक गोचंग को बताता है कि ये प्रॉब्लम दूसरे के हाथों सॉल्व नहीं होगी, सिर्फ़ तुम्हें खुद की मदद कर सकते हो, दूसरा कोई नहीं। जिसमें गोचंग मन में सोचता है कि मुझे मदद चाहिए भी नहीं, बस तुम मेरे ऊपर थोड़ी सी दया खाओ, बस मुझे उसी की ज़रूरत है। वहीं पे गोचंग आगे से अजीब सी लाइन कहता है कि हमने पहले कभी एक दूसरे को देखा है कहीं, क्योंकि उसे ओल्ड रॉक से कुछ अजानी पहचानी सी फीलिंग हो रही है। इस पे ओल्ड रॉक आगे से कहता है काइंडशिप, वो भी मेरे साथ। अब गोचंग की ये वाली लाइन काफ़ी ज़्यादा फनी है, तुम्हें अभी समझ में नहीं आएगी, जब समझाऊँगा तब आएगी। गोचंग आगे से बताता है कि उसे एक अजीब सी हैबिट है जेड स्टोन के ऊपर बैठने से। उसे ऐसा लगता है कि अगर वो ऐसे बैठ के कल्टीवेट करेगा तो उसे अच्छी फीलिंग मिलेगी। उसने कई सारे जेड स्टोन ट्राई किए लेकिन उसे मज़ा नहीं आया, लेकिन उसने एक तरह का जेड स्ट्राइक किया जो काफी ज्यादा मजेदार था। शायद से उसे लगता है कि ये ओरिजिनल फॉर्म उसी के रॉक से ली गई है। तुम्हें तो पता ही ना कि ओल्ड रॉक पहले पत्थर था। गोचंग आगे से कहता है कि मैं आपकी बेइज्जती नहीं कर रहा, लेकिन किसी तरीके से मुझे आपसे कोई काइंड से फील हो रही है। अब तुम गोचंग की सेंस देखो, उसे ये काइंड से यानी कि जान पहचान वाली फीलिंग इसीलिए महसूस हो रही है क्योंकि वो जब भी कल्टीवेट कर रहा था तो वो अपनी तशरीफ एक पत्थर के ऊपर रखता था। जिसपे ओल्ड रॉक आगे से कहता है कि शायद से ये भाग्य हो सकता है, और वो गोचंग को बताता है कि वो ये जगह छोड़ के जा तो नहीं सकता है, लेकिन कई सारे मामलों में वो उसकी मदद कर सकता है। बेसिकली गोचंग ने इसका भी एहसान ले लिया है। वहीं पे गोचंग अपने मन के अंदर सोचता है कि ओल्ड रॉक ने जो उसे चीजें बताई हैं उसके मुताबिक तो सुकिंग ही यहाँ पे डिमोनिक इनहेरिटर है यानी डिमोनिक सक्सेसर। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि गोचंग खुद में ही एक डिमोनिक एम्परर है। अब इसके बाद ओल्ड रॉक गोचंग को उसकी अपनी डिसाइपल से मिलवाता है जो कि ईयाओ है, जो अभी करंट डीमन वर्ल्ड की एम्प्रेस है। वहीं पे गोचंग उसके स्ट्रेंथ को देख के हैरान होता है क्योंकि वो 6000 सालों के अंदर ही सेक्रेड एम्परर रियलम को अचीव कर ली है, जो काफी बड़ी बात है। वहीं पे ईयाओ गोचंग से कहती है कि उसने उसके बारे में काफी ज्यादा सुना है और जब वो उसे सच में मिली है तो उसे यकीन हो गया है जो भी रूमर्स गोचंग के बारे में है वो काफी ज्यादा सच है। वहीं पे गोचंग ईयाओ से कहता है कि उसने भी ईयाओ के बारे में काफी कुछ सुन रखा है। ईयाओ पूछती है क्या सुन रखा है, जिसपे गोचंग अपने मन के अंदर सोचता है ना ही बताओ तो ही बेहतर रहेगा कि कैसे इसने अपने बाप को मार दिया, अपने फियांसे को जहर दे दिया और भी कुछ। लेकिन गोचंग की पर्सनैलिटी आग में घी डालने वाली है, तो वो आगे से बताता है कि वो सभी रूमर्स कहते हैं कि एम्प्रेस बहुत ज्यादा कमीनी है, क्रूअल है और सबसे बड़ी बात एक सांप की तरह चालाक है जो कभी भी किसी को भी डस सकती है। और इसीलिए गोचंग को लगता है कि वो सभी रूमर्स बकवास हैं क्योंकि वो इतने सालों से यहाँ पे राज कर रही है, अभी तक लोगों को कोई भी परेशानी नहीं हुई और वो लोग उसके बारे में बेफालतू में ही झूठी अफवाह फैला रहे होंगे। अब इसके बाद गोचंग ईयाओ की तारीफ करने लगता है कि उसके राज्य के दौरान जो डीमन वर्ल्ड है वो काफी ज्यादा अच्छे से ग्रो कर रहा है, जबकि पहले ग्रो नहीं कर पाता था। यहाँ पे आपस में ही लड़ाई रहा करती थी। और वो आगे से एक लाइन कहता है कि दुनिया सिर्फ बहाव के ऊपर फोकस करती है, कंट्रीब्यूशन के नहीं। इसलिए उसे ऐसा लगता है कि ईयाओ के लिए ये जगह एकदम सेफ नहीं है और ये उसके लिए अनफेयर है। वहीं पे ओल्ड रॉक मन के अंदर सोचता है कि डिमोनिक मास्टर ने भी यही बात बोली थी। वहीं पे ईयाओ भी गोचंग से इम्प्रेस हो जाती है और उसे कहती है कि उसने कभी भी नहीं सोचा था कि गोचंग पूरी दुनिया की बेइज्जती कर देगा उसके खातिर, और उसने ये भी नहीं सोचा कि गोचंग उसकी तरह ही होगा जो एकदम सेम विचार रखता होगा। वहीं पे गोचंग आगे से कहता है कि उसके नजरिए में ईयाओ ने जो भी काम किए हैं वो सभी लेजेंडरी हैं। फिर हम देखते हैं कि ईयाओ गोचंग के लिए गाइड बन जाती है और उसे इधर उधर की जगह घुमाने लगती है ट्रू डीमन इमॉर्टल एकेडमी के अंदर। लेकिन जब गोचंग इस तरीके से घूम ही रहा था कि उसी टाइम पे सिस्टम के पास एक नोटिफिकेशन आता है जो कि गोचंग को बताता है नया मिशन आ गया है, हायर ऑफ डीमन लॉर्ड वापस आ चुका है, यानी कि ईयाओ की जगह हड़पने के लिए कोई वापस आ चुका है। अब इसके बाद गोचंग ईयाओ के साथ डीमन लॉर्ड यानी ओवरलॉर्ड्स को लेकर बात करने लगता है और गोचंग ईयाओ से पूछता है कि उसे पता नहीं है कि डीमन वर्ल्ड इन दिनों काफी ज्यादा शांतिपूर्वक है या नहीं, वो भी छह के छह ओवरलॉर्ड्स के साथ, डीमन ओवरलॉर्ड्स के साथ, क्योंकि सिर्फ लूनर डीमन ओवरलॉर्ड के बारे में ही सबको पता है, बाकी पांचों के बारे में कोई जानकारी नहीं है कि वो लोग कहाँ पे हैं और क्या कर रहे हैं, और शायद से वो पांचों दोबारा जाग उठ सकते हैं। इस पे ईओ आगे से कहती है कि रीअवेकनिंग काफी ज्यादा परेशानी खड़ी कर सकती है, लेकिन उसके लिए अभी ये टाइम नहीं हुआ है। लेकिन गुचंग आगे से बताता है कि उसकी ओपिनियन के अंदर रीअवेकनिंग कुछ रीजंस की वजह से होती है, और वो ईओ को सजेस्ट करता है कि उसे ज्यादातर सर्वाइवर्स के ऊपर नजर रखनी चाहिए क्योंकि वो उसके रास्ते के लिए बड़ा रोड़ा हो सकते हैं। या उससे पूछती है कि इसका क्या मतलब है, जिसपे गुचंग उसे बताता है कि उसे अपनी एनिमीज की जानकारी बहुत ज्यादा अच्छे से करने चाहिए कि वो मरे हैं या नहीं, क्योंकि ज्यादातर परेशानियां उनकी नाक के नीचे ही बढ़ती हैं और उन्हें दबा देती हैं। अब इसके बाद हम लोग एक और नए कैरेक्टर को देखते हैं। हम देखते हैं कि वहाँ पे एक बंदा कल्टीवेट कर रहा था जो कि किसी जूनियर सिस्टर डाओ जियान की बात कर रहा था, और वैसे इसका नाम जी यांग टियानजुन है। अब इसकी पुरानी कहानी ये है कि ये पिछली लाइफ में भगवान से हर दिन दुआ करता था कि उसकी जूनियर सिस्टर डाओ जियान की किस्मत अच्छी सी रहे, लेकिन उसने कभी भी ग्रेट डाओ को पीछा करना नहीं छोड़ा, यानी पवित्रता या फिर अपना लगाव या फिर अपना रास्ता, और इसने कभी भी डाओ जियान का पीछा करना नहीं छोड़ा। और इसके reincarnation के बाद इसकी बस यही इच्छा है कि बाकी जितने भी हैं वो सभी एक साथ ही रहें और उन्हें इस बार कोई भी पछतावा ना हो। और वो आगे से कहता है कि मैं सोच रहा हूँ कि किसकी बोन ज्यादा शक्तिशाली है, तुम्हारे सेलेस्टियन बोन या फिर मेरी केओस डाओ बोन। इसके बाद वो अपनी फोरसीइंग यानी फ्यूचर देखने वाली आंख की मदद से फ्यूचर देखता है, तो फिर उसे दिखाई देता है कि जियान को किसी ने बांध रखा था जो उसकी बॉडी के चीथड़े उड़ा रहा था। हाँ, डाओ जियान ही जियान है। और वहीं पे टियानजुन ये फ्यूचर देख के हैरान हो जाता है क्योंकि जियान के कैरेक्टर और टैलेंट के साथ उसकी लाइफ इस तरीके से तो खत्म नहीं होनी चाहिए। और बेशक इस लाइफ को खत्म करने वाले हमारे गोचंग भाई साहब ही थे। और जब वो वहाँ पे गोचंग को देखता है तो वो भाई काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और उसे पता चल जाता है कि गोचंग कोई अच्छा इंसान नहीं है, वो बस बाहर वालों के सामने ही अच्छा बनता है, असल में वो एक हार्टलेस क्रूअल इंसान है जिसने अपनी बोन तो वापस कर दी थी जियान को, लेकिन बस एक मजाक के तौर पे। वहीं पे गोचंग फोर्थ वॉल ब्रेक करते हुए कहता है, हम्म इंटरेस्टिंग। इसे टियानजुन की तीसरी तीसरी आंख को पीरियड्स आ जाते हैं और उसकी आंख से खून बहने लगता है। और वो आगे से कहता है क्या उसने मुझे फ्यूचर में पता लगा लिया, ये तो नामुमकिन है। और टियानजुन को समझ में आ जाता है कि गोचंग से मिलना किसी खौफनाक मंजर से कम नहीं होगा और रूमर्स उसके बारे में जैसा कहते हैं वो वैसा बिल्कुल भी नहीं है, वो एक मॉन्स्टर है और उसे गोचंग से संभल के रहना पड़ेगा। अब इसके बाद हम लोग लैन और सावी को देखते हैं, जहाँ पे सावी अपने बड़े भाई से पूछती है कि उसके पास किस टाइप की फिजिक है, जिसपे लैन उसे कहता है कि उसे ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, बस उसे इतना समझना है कि उसके पास कमाल का टैलेंट है और हर एक एल्डर उसे अपना डिसाइपल बनाना चाहता है। लेकिन सावी आगे से कहती है कि उसे ऐसा लगता है कि एल्डर्स उसे डिसाइपल नहीं बल्कि एक आइटम के तौर पे देखते हैं और वो बिल्कुल भी कल्टीवेट नहीं करना चाहती है क्योंकि कल्टीवेशन की दुनिया काफी ज्यादा क्रूअल है। जिसपे लैन आगे से कहता है कि ये उसकी गलती है जो उसे प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है और उसे इतनी चिंता भरी जिंदगी दी। लेकिन सावी आगे से कहती है कि उसकी गलती नहीं है और वो लैन से कहती है कि उसे ऐसा लगता है कि अगर वो एल्डर वहाँ पे ना आता तो वो दोनों गोचंग को फॉलो करते और उसे ऐसा लगता है कि गोचंग बाकी लोगों से अलग है।
इस पे लैन उसे कहता है कि चैंग उनके नाम को भी याद नहीं रखेगा, वो बाकियों से बहुत ज्यादा अलग है। और वो सावी से कह देता है कि उसके बारे में सोचना बंद कर दो, वो हमसे काफी ज्यादा अलग है और वो हम दोनों ही दूसरी दुनियाओं में रहते हैं। लेकिन सावी वहाँ से भागते हुए चली जाती है ये कहते हुए कि वो गोचंग को रीपे जरूर करेगी। वहीं पे लैन मन के अंदर सोचता है कि अगर वो लोग पावरफुल होते हैं तो फिर उन्हें दूसरों से दया की भीख मांगने की जरूरत न पड़ती। इसके बाद वो कमरे के अंदर आता है और अपने पास से एक बाटली बाहर निकालता है जिसके अंदर से अजीब सी पावर रिलीज हो रही थी और वो अपनी बहन से कहता है कि वो उसे किसी भी कीमत पे अब से प्रोटेक्ट करेगा। अब इसके बाद हम लोग गोचंग को देखते हैं जो कि दोबारा ट्रू इमोर्टल एकेडमी आ गया था और गेट पे खड़ा था। एल्डर उसे पूछता है यहाँ पे क्या कर रहे हो भाई? इस पे गोचंग बताता है कि वो अपनी वाइफ का इंतजार कर रहा है। अब इसके बाद हम लोग चूफन को देखते हैं जो एक एल्डर के साथ था और इसने अपनी प्लास्टिक सर्जरी करवा ली है। वहीं पे वो एल्डर चूफन से कहता है कि तुम्हें पिछली बार फंसा दिया गया था, लेकिन तुम्हें इस बार ट्रू इमोर्टल ट्रू इमोर्टल एकेडमी वापस आ चुके हो और हम तुम्हारे साथ हैं। गोचंग भी अब तुम्हारा कुछ भी उखाड़ नहीं सकता है। वहीं पे हम लोग गोचंग को देखते हैं जिसको पॉइंट्स की मदद से पता चल जाता है कि ये उसका पुराना बलि का बकरा है। वहीं पे चूफेन को भी महसूस हो जाता है कि गोचंग शायद से उसके ऊपर नजर रख रहा है। वहीं पे गोचंग को सब कुछ समझ में आ जाता है कि चूफेन को अपना लिया गया है, लेकिन उसे घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि अगर वो ट्रू इमोर्टल एकेडमी के एल्डर से मिल जाता है और वो उसके साथ देता है, क्योंकि गोचंग जिसे मारना चाहता है वो उसे मार देता है। अब इसके बाद मिंग वहाँ पे अपने पंछी के ऊपर आती है तो फिर उसे लोगों की बातों से पता चल जाता है कि गोचंग उसके लिए वेट कर रहा था और वो गोचंग से पूछती है क्या तुम मेरे लिए वेट कर रहे थे? इस पे गोचंग कहता है तुम्हारे अलावा किसके लिए वेट कर सकता हूँ। पीछे से लोग कहते हैं कि हाँ वो विंग के लिए काफी ज्यादा टाइम से इंतजार कर रहा था। वहीं पे गोचंग एल्डर से पूछता है क्या मिंग को भी टेस्ट देने की जरूरत है? जिस पे एल्डर कहता है बिल्कुल भी नहीं। वहीं पे मिंग अपने मन के अंदर सोचती है कि आज सूरज पश्चिम से निकला है, ये भड़वा मेरे लिए इंतजार कर रहा था। अब इसके बाद वहाँ पे एक और कैरेक्टर आता है जो कि नाइन हंड्रेड लायन था और इसका नाम जी चैन है जो कि golden cicada temple of Buddhist mountain से आता है और ये भी काफी ज्यादा पावरफुल कैरेक्टर है। और लोगों की बातों से हमें पता चलता है कि गोचंग और जिनचैन दोनों बराबर के ही हैं, लेकिन कौन ताकतवर है इसके बारे में अभी तक किसी को भी नहीं। इसके बाद गोचंग आगे बढ़ता है जो कि जिनचैन को वेलकम करता है। वहीं मिंग से हमें पता चलता है कि जिनचैन ने पिछली दौरान यानी पिछली लाइफ के अंदर एशियन फ्रिक की मदद की थी उसके ऊपर से डिमोनिक सक्सेसर होने का सबूत मिटाने पे, जिससे गोचंग का पारा बहुत ज्यादा चढ़ चुका था। अब उसके बाद वहाँ पे डीमन बर्निंग अबायस नाम की कोई जगह होगी, वहाँ पे मुसीबतें आने लगी तो जिनचैन वहाँ पे चला गया ताकि वो ट्रबल का सामना कर सके और उसके बाद से उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। वहीं पे जिनचैन भी आगे बढ़ता है और गोचंग को ग्रीट करता है, लेकिन उसका जो नाइन हेडेड लायन था वो पता नहीं क्यों मिंग और गोचंग के ऊपर दहाड़ देता है। गोचंग पूछता है इसे क्या हुआ, जिसपे जिनचैन अपने लायन को शांत करता है और गोचंग को बताता है कि ये काफी ज्यादा ऑरा से सेंसिटिव है, शायद से इसे गोचंग या फिर मिंग के ऊपर कोई अजीब सा ऑरा महसूस हो गया होगा जिससे ये डर गया। जिसपे गोचंग कहता है ऐसी बात है, जिसके बाद वो मिंग से पूछता है क्या तुमने हाल ही में कुछ बुरा काम किया। वहीं पे जिनचैन गोचंग से कहता है कि एक पेट एक पेट होता है, उसे रूल्स के बारे में नहीं पता है, तो गोचंग इस बात को दिल पे ना ले। जिसपे गोचंग कहता है नहीं लूंगा। वहीं पे गोचंग आगे से कहता है कि उसे बुद्धिस्ट माउंटेन के बारे में थोड़ी सी जानकारी चाहिए और वो बस किसी मौके के ही तलाश में था ताकि वो इसके बारे में जान सके।
इसके बाद गोचंग जिन चैन के ऊपर हमला कर देता है और उसे कहता है कि आपसे मिलने के बाद मैं आपसे कुछ चीजें सीखना चाहता हूँ। वहीं पे जिनचैन काफी ज्यादा समझदार था और वो लड़ने के लिए तुरंत राजी हो जाता है। वहीं पे जब लायन अटैक करने की कोशिश करता है तो गोचंग उसके ऊपर पैर रखता है और उसे भाई जमीन में घुसा देता है। वहीं पे मिंग अपने मन के अंदर सोचती है कि अगर गोचंग उसकी पुरानी जिंदगी की तरह दोबारा रिबॉर्न हुआ होता यानी मेमोरीज के साथ, तो वो डायरेक्ट जिन चैन को सीक्रेटली मार देता, इस तरीके से ज्यादा उथल पुथल ना करता। अब इसके बाद हम लोग टियानजुन को देखते हैं जिसके तीन चेले उसे बताने आते हैं कि गोचंग ने जिन चैन के खिलाफ लड़ाई कर दी है। फिर टियानजुन को जैसे ही इस बारे में पता चलता है तो वो इस मौके का फायदा उठाने के बारे में सोचता है, ये पता लगाने के लिए कि गोचंग की स्ट्रेंथ कितनी है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि गोचंग और जिनचैन दोनों आमने सामने खड़े थे पावर्स को रिलीज करते हुए, और वहीं पे सारी ऑडियंस इकट्ठा हो चुकी थी। गोचंग जिनचैन से कहता है ब्रदर जिनचैन प्लीज शुरू करिए, ऑडियंस आ चुकी है। इस पे जिनचैन आगे से कहता है कि अगर उसे लड़ाई करने का इतना ही शौक चढ़ा है तो उसे माफ कर देना। इसके बाद वो अपनी स्पेशल स्किल को एक्टिवेट करता है जो कि बुद्धिस्ट माउंटेन्स की सीक्रेट आर्ट थी, ईस्टर्न इमॉर्टल मंत्रा, जिससे गोचंग एक जगह के लिए कैद हो जाता है। वहीं पे अफवाह ये थी कि ये मंत्रा इतना ज्यादा शक्तिशाली है कि कोई भी इसे आजाद नहीं हो पाता है और उन्हें ऐसा लगता है कि शायद गोचंग अब हारने वाला है। लेकिन वहीं पे गोचंग अपनी वर्ड की टेक्निक का इस्तेमाल करता है और जिनचैन से कहता है कि यहाँ पे एक फ्लो भी रहता है। इसके बाद गोचंग उसी टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए जिनचैन के ऊपर आता है और उसके ऊपर पाम अटैक करता है। लेकिन जिनचैन भी आगे से गोल्डन सिकाडा सेटिंग टेक्निक का इस्तेमाल करता है जिससे उसकी बॉडी कई सारे बीट्स के अंदर बदल जाती है जो कि लॉकेट की तरह होते हैं। वहीं में उनमें से जब कई सारे बीट्स फूटते हैं तो वो कभी सारे क्लोन में बदल जाते हैं जो कि जी चैन के ही थे, और वो सभी क्लोन गोचंग से कहते हैं कि वो इतनी दूरी से अपनी शायद सारी टेक्निक्स का इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। जिसपे गोचंग आगे से कहता है कि यहाँ पे भले ही बहाव नहीं है लेकिन ये बस एक चारा था। इसके बाद वहाँ पे एक तगड़ा धमाका होता है और चारों तरफ से फ्लो बहने लगता है और उन लोगों को समझ में आ जाता है कि गोल्डन सिसाडा सेटिंग टेक्निक पूरी तरीके से ब्रोकन हो चुकी है। वहीं पे गोचंग बाहर निकलता है जो कि जीचैन के ऊपर अटैक करता है। इसे जिन चैन भी हैरान हो जाता है। वहीं पे गोचंग जिन चैन से कहता है कि अगर वो अपनी असली ताकत का इस्तेमाल नहीं करेगा तो वो हारा जाएगा, और गोचंग यहाँ पे पावर ऑफ reincarnation का इस्तेमाल कर रहा था। वहीं पे हमें पता चलता है कि गोचंग ने जब बीट्स को तोड़ने के लिए अपने पिवू को इस्तेमाल किया था तब कुछ टाइम के लिए उसने टाइम को रोक दिया था और उतनी ही देर में उसने सभी क्लोन्स को हरा दिया था। इसे जी चैन के पास अब कोई तीसरा तरीका नहीं बचता है और उसे इस मूव का इस्तेमाल करना पड़ता है जो कि एंसेस्टर ऑफ बुद्धा सी था। हम देखते हैं कि वहाँ पे बुद्धा आ जाते हैं जो कि अपने पाम अटैक का इस्तेमाल करते हैं और गोचंग के ऊपर हमला करते हैं। लेकिन वहीं पे गोचंग अपनी स्पिरिचुअल शॉट की इस्तेमाल करता है जो उसके पास आती है और बुद्धा के हाथ को पूरी तरीके से काटते हुए डिस्ट्रॉय कर देती है। वहीं पे गोचंग हमें बताता है कि उसने व्हाइट टाइगर जेंजिंग की पावर को मिला दिया है जिससे उसकी शॉट गॉड्स के साथ साथ बुद्धा को भी मार सकती है। वहीं पे वो शॉट जिनचैन के माथे के पास आके रुक जाती है और जिनचैन अपनी हार मान लेता है, ये कहते हुए कि वो उसका राइवल के लिए सूट नहीं करता है। इस पे गोचंग उसकी हार को एक्सेप्ट कर लेता है।
वहीं पे सभी लोग हैरान हो जाते हैं कि जिन चैन भी हार गया, जबकि वो तो दस ताकतवर लोगों के बीच में पैदा हुआ था, लेकिन इसके बावजूद उनकी पावर के बीच में इतना बड़ा गैप है। वहीं फिर टियानजुन को भी समझ में आ जाता है कि गोचंग उसे सोच से भी ज्यादा शक्तिशाली है, उसे जियान को बचाने के लिए किसी दूसरे तरीके का इस्तेमाल करना पड़ेगा। वहीं पे सभी लोग गोचंग के लिए नारे लगा लेने लगते हैं और मिंग उसे कहती है कि जे चैन काफी ज्यादा अनलकी था कि वो तुम्हारे रास्ते के बीच में आके सीढ़ी बन गया। इस पे गोचंग कहता है कि नहीं, वो लकी था कि मुझसे लड़ने के बाद भी जिंदा बच गया। वहीं पे जिन चैन का लॉयल रोने लगा था क्योंकि उसके सर में दर्द हो रहा था। जिन चैन उसे कहता है कि रो नहीं, चुप हो जाओ। अब इसके बाद हम लोग मिंग को देखते हैं जो कि साओई के बारे में बात कर रही थी। इसे अच्छे से पता था कि साओई को ट्रू इमोर्टल अकेडमी एक्सेप्ट कर लेगी और उसे सेलेस्टियल डिमोनिक फेरी कह के बुलाया जाएगा, लेकिन एक ट्रू इमोर्टल बनने के बाद वो अचानक से गायब हो जाएगी। और शायद से मिंग को पता है कि वो पर्सन कौन है जिसने मिंग को किडनैप या फिर मारा होगा, लेकिन हमें उसका नाम नहीं बताया जाता है और मिंग को इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता है। उसके लिए चिंता की बात तो उसका भाई है जिसके हाथों में कोई स्पेशल ट्रेजर है। मिंग हमें बताती है कि साओई के बड़े भाई के पास the falls of world domination है और वो टूल सात टूल्स में से एक है जो कि दुनिया को डिस्ट्रॉय करने का दम रखते हैं और उनमें से दो मिंग के हाथों के अंदर हैं और मिंग को बाकी पांच भी चाहिए ताकि वो गोचंग का सफाया कर सके अगर जरूरत पड़े। अब इसके बाद ट्रू इमोर्टल अकेडमी के एडमिशन क्लोज होने वाले थे, इसीलिए वहाँ पे जियान भी आ जाती है और एल्डर उसे पहले से ही जानते थे क्योंकि उसका नाम काफी ज्यादा फेमस है। वहीं पे उसे सभी लोगों की बातों से पता चलता है कि गोचंग ने मिंग के लिए इंतजार किया था, लेकिन वो अपनी कजन के लिए नहीं आया, जिसमें सभी लोग कहते हैं कि कजिन कजिन है, फियांसे फियांसे है। वहीं पे मिंग को काफी ज्यादा गुस्सा आता है कि वो अपने फियांसे के लिए इंतजार कर सकता है, अपनी बहन के लिए नहीं। अब इसके बाद वहाँ पे टियानजुन के तीन तोते आते हैं जो कि जानबूझ के जियान के साथ पंगा करने की कोशिश करते हैं और जब जियान उन्हें इज्जत नहीं देती है तो वो लोग आगे से कहते हैं कि हम लोग यहाँ के सीनियर हैं और जूनियर्स को इज्जत देनी चाहिए। जिसपे जियान उन लोगों से कहती है कि गू खा लो, मैं उन लोगों से बात नहीं करती हूँ जो टॉयलेट के अंदर सफाई करते हैं। जिसपे वो लोग जियान के ऊपर अटैक कर देते हैं और कहते हैं कि इसे बड़ों की इज्जत करना नहीं आता है और सबक सिखाना पड़ेगा। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे हीरो की तरह टियानजुन एंट्री मारता है जो कि उन लोगों से कहता है कि उनका दिमाग खराब हो गया है जो वो तिनके इलाके में दूसरे लोगों को बुली कर रहे हैं, क्या उन्हें अकेडमी के रूल्स के बारे में नहीं पता है कि किसी को भी परेशान नहीं करना है। जिसपे वो लोग आगे से कहते हैं कि तो स्काई किंग जी यांग है जो कि टॉप टेन में से एक है, जल्दी से माफी मांगो। और वो सभी अपना माथा टेक के माफी मांगते हैं और कहते हैं कि वो आगे से किसी को बुली नहीं करेंगे। इसके बाद टियानजुन जियान से पूछता है क्या तुम ठीक हो, इस पे जियान आगे से कहती है कि मुझे मदद की जरूरत नहीं थी, मैं उन तीनों को अकेले ही निपटा देती। इस पे टियानजुन आगे से कहता है कि उसके एक्शन भले ही यहाँ पे एक्सेसिव यानी दिखावा करने वाले हो सकते हैं, लेकिन वो ऐसा लगता है कि वो सच में इन लोगों को निपटा देती है क्योंकि वो काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट है। जिसके बाद वो अपना नाम बताता है और कहता है कि वो पर्पल मेंशन का सक्सेसर है जिसको स्काई किंग जी यांग के नाम से जाना जाता है। जिसके बाद वो जियान से उसका नाम पूछता है, जिसपे जियान सोचती है कि इस अकेडमी के लोग थोड़े से सनकी हैं, फालतू में ही दूसरे लोगों का नाम पूछते हैं। वहीं जब जियान आगे से नाम नहीं बताती है तो टियानजुन आगे से कहता है कि कोई बात नहीं है, मैं तुम्हारी इज्जत करता हूँ। और वो मन के अंदर सोचता है कि ये अभी भी पहले की तरह ही है, काफी ज्यादा सख्त। अब इसके बाद टियानजुन उन तीनों से कहता है कि तुम लोग यहाँ से जा सकते हो, ये तुमसे ज्यादा शक्तिशाली थी, तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि मैं यहाँ से जा रहा था, अब से हम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे, ऐसा वो लोग कहते हुए जा रहे थे, वो भी मुस्कुराते हुए। लेकिन उसी टाइम पे उन्हें एक ताकतवर ऑरा महसूस होता है और वो उनसे कहता है कि रुको जरा। अब इसके बाद गोचंग वॉइड से बाहर निकलता है, जो कि ये सभी तमाशा देख रहा था, और वो उन तीनों से कहता है, क्या मैंने कहा कि तुम लोग निकल सकते हो? वो तीनों जैसे ही गोचंग को देखते हैं तो गोचंग को पहचान जाते हैं। गोचंग उनसे कहता है कि मुझे पहचान लिया। वहीं पे टियानजुन तो गोचंग को देख के हैरान ही हो जाता है। वहीं पे जियान को ऐसा लगता है कि गोचंग चलो सच में उसे लेने के लिए आ ही गया। वहीं पे गोचंग उन तीनों से पूछता है कि तुम जिस लड़की को सबक सिखाने जा रहे थे वो मेरी बहन है, क्या तुम्हें पता था? वो तीनों कहते हैं कि उन्हें नहीं पता था, लेकिन अब पता चल चुका है और ये एक गलत फहमी है। जिसपे गोचंग उनके साइड से निकलते हुए कहता है, गलत फहमी, चलो मुझे बता दो कि आखिर कैसे मरना चाहते हो, ये कोई सीरियस बात नहीं होने वाली है। वहीं पे टियानजुन अपने तीनों चेलों को बचाने की कोशिश करता है और वो गोचंग से कहता है कि उन तीनों को पता नहीं था और उन्होंने जियान को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया है और उसने पहले ही उन्हें पनिशमेंट दे दी है। जिसपे गोचंग आगे से कहता है कि उनका ऑरा स्टेबल है और उनके ऊपर बिल्कुल भी खरोच तक नहीं आई है, ये किस तरीके की पनिशमेंट है। तो फिर टियानजुन अकेडमी का सहारा लेते हुए कहता है कि हम सभी यहाँ के अकेडमी स्टूडेंट्स हैं, गोचंग को कम से कम थोड़ा बहुत तो शिष्टाचार दिखाना चाहिए। जिसपे गोचंग उसे कहता है कि शिष्टाचार दिखाओ, क्या उसकी औकात है तुम्हारी। अब इसके बाद गोचंग उन तीनों की साइड पे शॉर्ट्स ले आता है, जिसपे वो लोग घबरा जाते हैं और आगे से कह देते हैं कि जियान हमें आके बचाओ, और वो आगे से चिल्लाने लगते हैं कि इन सभी चीजों का करता था, था टियानजुन ही है। जिसपे टियानजुन आगे से कहता है कि मैं तुम्हें बचाना चाहता हूँ और तुम लोग मेरे ऊपर ही इल्जाम लगा रहे हो। जिसपे गोचंग तीनों के ऊपर अटैक कर देता है और उनकी बॉडी को वहीं पे डिस्ट्रॉय कर देता है और टियानजुन से कहता है कि ये तीनों तुम्हारे ऊपर ही ब्लेम डाल रहे थे, अब तो ये मरना डिजर्व ही करते हैं। वहीं पे सभी लोग ये देख के हैरान हो जाते हैं कि वो तीनों एक झटके में ही मारे गए और टियानजुन का आगे से मुंह बन जाता है क्योंकि उसकी आंखों के सामने ही उसके चेलों की बलि चढ़ा दी गई। वहीं पे जियान गोचंग से पूछती है कि वो अकेडमी के अंदर ऐसे किसी को कैसे मार सकता है, लेकिन गोचंग उसे चुप रहने को कहता है और पीछे मुड़ के कहता है कि हम सभी अपने पास्ट से सीखते हैं, इसीलिए शायद से कुछ लोगों को अब थोड़ा सा अकल आ जानी चाहिए और वो फ्यूचर में जियान के करीब आने की कोशिश भी ना करें। अब इसके बाद गोचंग जियान के तोते को हटाता है, जो आगे से गोचंग को गालियां ही देता है। इसके बाद वो जियान के ऊपर हाथ रखता है और उसे कहता है कि चलो। वह फिर टियानजुन मन के अंदर सोचता है कि जब तक वो कॉन्फिडेंट नहीं हो जाएगा तब तक वो गोचंग से कोई भी पंगा नहीं लेगा। इसके बाद वो गोचंग से कहता है कि एकेडमी का कचरा साफ करने के लिए शुक्रिया। गोचंग कहता है कोई बात नहीं है। अब इसके बाद हम लोग जियान और गोचंग को देखते हैं। वहीं पे जियान गोचंग से पूछती है कि तुमने उन्हें कचड़े की तरह मिटा दिया, क्या अकेडमी के एल्डर्स तुमसे कुछ कहेंगे नहीं? जिसपे गोचंग कहता है कि ये अकेडमी सिर्फ उन्हें ही महत्व देती है जो बेहतरीन हो, जो कमजोर या बेसहारा है उनकी यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, चाहो तो रिटायर हो सकती हो। और वो जियान को बताता है कि टियानजुन उसके ऊपर पीछे इसलिए पड़ा था क्योंकि उसका कोई इनप्योर यानी कि गलत मकसद हो सकता है। जिसपे जियान कहती है कि उसके चेहरे पे गंदी मुस्कान देख के ही मुझे पता चल चुका था वो तुम्हारी तरह ही कोई अच्छा इंसान नहीं है। जिसपे गोचंग उसे कहता है कि ये बात कहने की जरूरत नहीं थी, लेकिन उसे एक बात समझ में नहीं आती है कि वो तो टियानजुन से कभी मिली भी नहीं है, वो उसके सामने ये दिखावा क्यों कर रहा था। जिसपे गोचंग आगे से बताता है कि उसका ये मकसद हो सकता है कि वो तुम्हारा दिल जीत के इमॉर्टल गु फैमिली के अंदर शादी करना चाहे ताकि वो सन इन लॉ बन के मजे कर सके या फिर ऐसा ही कुछ। इस पे जियान गोचंग के कंधे के ऊपर मारते हुए कहती है कि चिंता ना करो, मैं उसके अंदर बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। इस पे गोचंग उसे कहता है कि तुम कुछ ज्यादा ही सोच रही हो, वो बस तुम्हारा इस्तेमाल करके मुझसे लड़ना चाहता है, और क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैंने उनसे लड़ाई इसलिए की ताकि मैं तुम्हें बचा सकूं? लेकिन जियान घंटा बाद ना सुन रहे गोचंग की, वो गोचंग की तरफ देखती है और उसके गालों के ऊपर किस करके वहां से निकल जाती है और शर्माते हुए कहती है कि ज्यादा मत सोचो, बस मेरा दिमाग खराब हो गया था। जिसपे गोचंग गाल से थूक को साफ करते हुए कहता है बेवकूफ, और मन के अंदर सोचता है कि आखिर में टियानजुन को कैसे मौत की तख्ते तक चढ़ा के लेके जाऊं। कुछ दिनों बाद अकेडमी के अंदर एक नई चीज होती है। दरअसल यहाँ पे एक अजीब सा पत्थर निकल आया है तो सभी लोग उस तरफ भागते हुए जा रहे हैं, यहाँ तक कि एल्डर्स भी। गोचंग मन के अंदर सोचता है कि यही परफेक्ट टाइम है उसके लिए बुरी चीजें करने का, और अकेडमी के अंदर किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। और वो मन के अंदर सोचता है चूफेन तुम्हारे बड़े भाई ने तुम्हारे लिए बहुत सारे बड़े बड़े गिफ्ट रेडी किए हैं। अब इसके बाद हम लोग उस चमत्कारी पत्थर को देखते हैं जहाँ पे कई सारे लोग इकट्ठा हुए थे। इस पत्थर के बारे में बस इतना जान लो कि ये कई सालों पहले नीचे गिरा हुआ था और अब इसके अंदर से आदमी निकलने का टाइम आ चुका है, यानी बर्थ है। और क्योंकि ये पत्थर नाइन हेवन से आया है तो बेशक इसके अंदर से जो भी निकलेगा वो एक ट्रू इमॉर्टल का डिसेंडेंट होगा। अब इसके बाद हम लोग लेडी फिनिक्स नाम की एक लड़की को देखते हैं और उसी की बगल में हम लोग इंगियो और चूफेन के सौतेले या फिर सगे भाई को देखते हैं, जो कि उससे पूछता है कि वो इस हेवनली स्टोन के बारे में क्या सोचती है। जिसपे फिनिक्स लेडी आगे से बताती है कि उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, ये काफी ज्यादा मिस्टीरियस है। तो फिर इंगियो का बड़ा भाई आगे से ताना मारते हुए कहता है कि अफवाह तो ये कहती है कि तुम सेलेस्टियल फिनिक्स के reincarnation हो, क्या तुम सच में कुछ देख नहीं सकती हो? इस पे लेडी फिनिक्स करारा जवाब देते हुए कहती है कि तुम्हारे घर के अंदर तो इतना बड़ा बवाल हो गया, लेकिन इसके बावजूद तुम्हारे पास टाइम है कि यहाँ पे ये चीज देखने के लिए आ गए। जिससे इंगियो को बड़े भाई को गुस्सा तो आता है, लेकिन पहले उंगली करने की वजह से वो बस इतना ही कहता है कि वो अपने घर का कलेश खुद ही समाज लेगा, उसे ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब वहाँ पे स्टोन के अनलॉक होने से पहले कोई औरत बाहर निकलती है जिसको एल्डर तक ग्रीट करते हैं और इसका नाम जिंगियो है और ये लोली है, लेकिन उम्र में एल्डर से भी ज्यादा बड़ी है और वो उनसे कहती है कि ज्यादा पोलाइट होने की जरूरत नहीं है। अब इसके बाद जिंगजो बाहर निकलती है और ओल्ड रॉक को ग्रीट करती है। ओल्ड रॉक उसे कहता है कि तुम इतने सालों बावजूद और ज्यादा छोटी होते जा रही हो। इस पे जिंगियो आगे से कहती है टांग खींचना बंद करो, तुम्हें पता है कि मैं इस बॉडी के बारे में कुछ भी नहीं कर सकती हूँ। जिंगियो भी ओल्ड रॉक से यही पूछती है क्या तुम्हें पत्थर के अंदर कुछ दिखाई दिया, जिसपे ओल्ड रॉक आगे से कहते हैं कि उन्हें भी असली ओरिजिन के बारे में घंटा कुछ नहीं पता है। इसके बाद पत्थर के ऊपर क्रैक पड़ते हैं तो काफी ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है, लेकिन साला ये पैदा पैदा होते हुए भी साम लगा देता है। वहीं पे उस एनर्जी के ऑरा से सब लोग पता लगा लेते हैं कि ये सच में ही ट्रू इमॉर्टल की रीबर्थ है। अब इसके बाद उस पत्थर की एनर्जी के अंदर से एक बंदा बाहर निकलता है जो कि आगे से कहता है कि उसे 300 साल हो चुके हैं इसके अंदर कैद हुए। अब वो बाहर निकल के काफी ज्यादा खुश है। वहीं पे जिंगजो आगे से कहती है इसका कल्टीवेशन लेवल इतना ज्यादा हाई तो नहीं है। इस पे ओल्ड रॉक आगे से कहता है कम से कम इंसान ही निकला, वही अच्छी बात है।
अब इसके बाद एक एल्डर आगे बढ़ता है और उस बंदे से पूछता है, कहाँ से आए हो? तुम्हारा नाम वाम क्या है? इस पे वो बंदा बताता है कि उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, ना ही उसे कोई बैकग्राउंड के बारे में जानकारी है, वो बस छोटा मोटा कल्टीवेटर है, लेकिन वो स्टोन के बारे में बता सकता है। जिसके बाद वो बताता है बहुत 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 टाइम पहले जब वो नॉर्मल कल्टीवेट कर रहा था तब जमीन फट गई और वो अंदर जाके घुस गया और तब उसे एक फेरी स्टोन मिला और उसने जैसे ही उसे टच किया तैसे ही वो अंदर सील हो गया। जिसके बाद वो एल्डर से पूछता है, साल कौन सा है बताओगे? जिसपे एल्डर कहते हैं कि पत्थर से कोई ट्रू इमोर्टल नहीं बल्कि गधा बाहर निकला है। जिसपे वो सभी लोग निराश हो जाते हैं और कहते हैं कि जिसे हम समझ रहे थे राजा भोज वो निकला गंगू तेली। वहीं पे ओल्ड रॉक जिंगजू से कहता है कि ये कुछ तो छिपा रहा है, जिसपे जिंगजू आगे से कहती है कि अभी के लिए इसे घर में बिठा दो और बाद में हम लोग पूछेंगे। वहीं पे ये बंदा अपने अंदर से वो ऐसा ऑरा रिलीज कर रहा था कि ये बिल्कुल मासूम है और बिल्कुल हार्मलेस है। अब इसके बाद हमें पता चलता है कि ये भी टियानजुन वाली पलटन से ही आता है और वो मन के अंदर सोचता है कि पता नहीं मास्टर, जूनियर ब्रदर और बाकी सभी सिस्टर्स कैसी होंगी। अब इसके बाद हमें इसका नाम भी बताया जाता है जो कि किन वुया होता है। अब इसके बाद हम लोग सुकिंग और गोचेंग को देखते हैं, जहाँ पे सुकिंग गोचेंग को न्यूज देती है और वो सबसे पहले पत्थर वाली चीज के बारे में बताती है कि जो लोग जिसको ट्रू इमोर्टल समझ रहे थे वो गधा निकला और वो सभी एल्डर वहां से निराश होकर चले गए। साथ ही में वो गोचेंग को डिमोनिक सक्सेसर के बारे में एक न्यूज देती है कि उसने हाल ही में एक और जीनियस के ऊपर अटैक किया है जिससे एल्डर्स काफी ज्यादा बिजी हैं। गोचेंग आगे से कहता है कि मुझे उनकी मदद कर देनी चाहिए, उन्हें ज्यादा टेंशन नहीं होनी चाहिए। अब इसके बाद हम लोग इंग्यो और उसके बड़े भाई को देखते हैं। इन दोनों को भी पता चल चुका था कि डिमोनिक सक्सेसर यानी कि इनका भाई ट्रू इमोर्टल एकेडमी के अंदर आ चुका है। वह फिर इंग्यो के बड़े भाई ने फैसला कर लिया था कि अब वो उसे मार ही देगा ताकि वो दुनिया के अंदर शांति ला सके, जिसपे इंग्यो भी आगे से कहती है कि वो भी अब उसके ऊपर कोई दया नहीं दिखाएगी। अब इसके बाद वो दोनों जब अकेडमी पहुंचते हैं तो फिर उन्हें पता चलता है कि सभी लोग गोचेंग से पूछ रहे हैं कि एल्डर्स उसे इतनी आसानी के साथ नहीं पकड़ पाएंगे, क्या गोचेंग के पास कोई आइडिया है? जिसपे इंग्यो का बड़ा भाई अपने मन के अंदर सोचता है कि गोचेंग उसकी स्पॉट लाइट को चुरा रहा है और वो सोचता है कि उसे सबसे पहले ही डिमोनिक सक्सेसर यानी चुफेंग को पकड़ना पड़ेगा ताकि गोचेंग उसे दोबारा पीछे न छोड़ सके। अब गोचेंग आगे से यही कहता है कि वो एल्डर्स के साथ मदद करेगा और डिमोनिक सक्सेसर को पकड़ लेगा और दुनिया के अंदर दोबारा शांति लाएगा। अब इसके बाद हम लोग चुफेन को देखते हैं और उसके घर के ऊपर एक बहुत बड़ी सील लगी हुई थी जो किसी काम की है नहीं। वहीं पे एल्डर उसके ऊपर डांटते हैं कि वो लोग अकेडमी के अंदर आए नहीं कि चुफेन अपने घटिया काम करना शुरू कर दिया। उसे पता होना चाहिए कि यहाँ पे ऐसे कई सारे एल्डर्स हैं जो उन्हें एक झटके के अंदर मार सकते हैं। जिसपे चुफेन आगे से कहता है कि उसे अपनी लिमिट्स के बारे में पता है और वो दोबारा ऐसा कुछ भी नहीं करेगा। तो फिर एल्डर उसे कहते हैं कि कुछ उल्टा सीधा मत करना और वो वहां से निकल जाते हैं। वहीं पे हमें पता चलता है कि चुफेन ने एल्डर को अभी तक ये नहीं बताया है कि वो असल में डिमोनिक सक्सेसर नहीं है, नहीं तो एल्डर उसे अभी के अभी ही मार देंगे। और वो आगे से रोनी सी शकल बना लेता है और कहता है कि साला मैंने कुछ किया भी नहीं, इसके बावजूद हर कोई मुझे ही तोड़ रहा है, जबकि मैं तो डिमोनिक सक्सेसर भी नहीं हूँ। फिर हम लोग वुया को देखते हैं जिसे पूछताछ करके बाहर छोड़ दिया गया था और उसे अंदाजा लग चुका था कि यहाँ पे क्या चल रहा है और तभी उसका सामना जुन टियान से हो जाता है।
और वो दोनों ही एक दूसरे को देख के करण अर्जुन की तरह भाई कह के बुलाते हैं। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे अकेडमी का लेक्चर चल रहा था, वहीं पे गोचंग का तो सर दर्द होने लगता है और वो सोने के बारे में सोच रहा था। वहीं पे मिंग गोचंग का ध्यान खींचती है और उससे पूछती है, क्या चुचू और तुम्हारे बीच में कुछ हुआ है? वो तुम्हें ऐसे घूर रही है जैसे कि खा जाएगी। इस पे गोचंग कहता है कि अपन हैंडसम है इसलिए घूर रही है। जिसपे मिंग कहती है, नहीं नहीं, वो तुम्हें ऐसे घूर रही है जैसे कि अभी अभी ही निकल जाएगी और कक्कासी की तरह तुम्हारा दिल चुरा लेगी। इस पे गोचंग बता देता है कि उन लोगों ने पहले ही ह्यूमैनिटीज इंसेक्टर को टपका दिया है, शायद से वो जान गई है कि मैं कौन हूँ और वो बस रास्ता खोज रही है मुझे एक्सपोज करने के बारे में। और गोचंग मिंग से पूछता है, क्या तुम्हें मेरी चिंता हो रही है? देखो चिंता ना करो, वो मेरा कुछ भी नहीं कर पाएगी। जिसमें मिंग कहती है कि मुझे तुम्हारी नहीं उसकी चिंता हो रही है, उसके एक्सप्रेशन कुछ अलग ही बता रहे हैं। जिसपे गोचंग आगे से कहता है, क्या तुम्हें लगता है कि मैंने उसके साथ कुछ किया होगा? जिसपे मिंग अजीब तरीके से कहती है कि मुझे नहीं पता और मुझे जानना भी नहीं है। और गोचंग आगे से बता देता है कि वो इमॉर्टल पैलेस की सक्सेसर है, मैं उसके साथ करने की कुछ एबिलिटी ही नहीं रखता हूँ। वहीं पे वैंग चूचू से पूछती है कि तुमने कुछ अजीब देख लिया क्या? जिसपे चूचू बताती है कि मैंने कुछ गंदा देखा है। और उसके बाद उसकी नजर चूचू के ऊपर पड़ती है और वो मन के अंदर सोचती है कि अगर इन दोनों के बीच में कुछ ना चल रहा हो तो मैं सिट खा लूंगी। अब यहाँ पे सिट का मतलब रजनीकांत वाला नहीं है, सिट मतलब पॉटी। अब इसके बाद एल्डर बाकी लोगों को बताते हैं कि आधे महीने के बाद यहाँ पे एक ट्रायल होगा, जिससे वो लोग बाकी सभी डिसाइपल्स के लिए रिसोर्स और बाकी सभी चीजें ढूंढेंगे। वहीं पे गोचंग मन के अंदर सोचता है कि आधा महीना हो चुका है, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। इसके बाद वो टियानजुन और वुया की तरफ देखते हुए सोचता है कि ये दोनों तो आ गए हैं, अभी तक सिस्टम ने कोई मिशन क्यों नहीं दिया। और उसे ऐसा लगता है कि अभी यहाँ पे और भी कई सारे लोगों की जरूरत पड़ेगी और शायद से ये दोनों उस मिशन का पार्ट होंगे। अब सभी लोग लेक्चर खत्म होने के बाद इधर उधर जा रहे थे। वहीं पे गोचंग और मिंग की मुलाकात जियान से हो जाती है और तुम्हें पिछला वाला कांड याद होगा तो जियान से शर्म सहन नहीं हो रही थी और वो अपनी आंखें बंद करके वहां से चली जाती है, गोचंग से कहते हुए कि तुम मुझे नहीं देख सकते। वहीं पे मिंग जब जियान को ऐसे भागते हुए देखती है तो वो गोचंग से कहती है कि तुमने उसे दोबारा बुली किया, जिसपे गोचंग कहता है कि वो मुझे बुली करती है और इतने ज्यादा शर्मा रही है कि खुद भागे जा रही। वहीं पे जियान आंखें बंद होने की वजह से डायरेक्ट जाके टियानजुन से टकरा जाती है, जिसपे टियानजुन उसे कहता है क्या कोइंसिडेंट है, हम लोग दोबारा मिल गए। वहीं पे वो या उसे पूछता है क्या ये वही है, जिसपे वो बताता है हाँ ये वही है। अब उन दोनों के बीच में बस इतनी ही बकवास होती है कि रास्ते से हट जाओ नहीं तो मैं तुम दोनों को पीट दूंगी। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे गुचंग आता है जो कि जियान के कंधे के ऊपर हाथ रखता है और उन दोनों को घूरते हुए कहता है कि तुम्हें कौन परेशान कर रहा है। वहीं पे जियान को तो गुचंग से शर्म आ रही थी और वो बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाती है। इसके बाद वो साइड से वहां से कट लेती है और उन लोगों से कहती है कि मेरा पीछा मत करो, मुझे अकेला छोड़ दो। वहीं पे गुचंग टियानजुन से कहता है कि मुझे याद है कि मैंने तुमसे साफ कहा था कि उसके आसपास भी मत घटकना। जिस पे टियानजुन आगे से कहता है कि वो तुमसे भाग रही है, अगर तुम किसी के ऊपर इतना ज्यादा पकड़ रखोगे तो बेशक वो भागने की कोशिश करेगा ही।
वहीं पे गोचंग आगे से घूरते हुए कहता है, क्या तुम मुझे सिखा रहे हो कि क्या करना चाहिए? लेकिन उन दोनों के बीच में बात आगे बढ़ती कि उससे पहले ही वो यह बात को संभाल लेता है और कहता है कि वो लोग यहाँ पे कुछ बुरे इरादे से नहीं आए थे, बस यहाँ से गुजर ही रहे थे। जिसपे गोचंग उसे पूछता है, तुम कौन हो? जिसपे वो या उसे अपना नाम बता के वहाँ से निकल जाता है। वहीं पे गोचंग अपने मन के अंदर सोचता है कि अच्छा तुम ये हो। के बाद गोचंग को दोबारा सिस्टम की तरफ से नोटिफिकेशन मिलता है कि एक और किस्मत वाला वापस आ चुका है। अब इसके बाद हमें इन लोगों का हल्का सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जब हम लोग टियांजुन और उसके मास्टर और उनकी बेटी जो एक और इनकी जूनियर सिस्टर है उन सभी को देखते हैं। इन्हें पता चलता है कि वो या कहीं पे ट्रैप हो गया है और उसके वापस आने की कोई भी गुंजाइश नहीं है, लेकिन उनका मास्टर यहाँ पे उसके लिए वेट करने के बारे में सोचता है। वह फिर टियांजुन जियान की पुरानी लाइफ वाले चीज के बारे में देखते हुए कहता है कि हमारे पास जूनियर सिस्टर डाओ जियान भी है। वह फिर उनका मास्टर आगे से कहता है कि डाओ जियान ने मुझे कभी निराश नहीं किया है तो वो या भी मुझे कभी निराश नहीं करेगा। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे एक तगड़ा धमाका होता है और आसमान से एक बहुत बड़ा स्पेस खुलता है जो कि डायरेक्ट उनके ऊपर अटैक करता है और उनकी पूरी जगह को डिस्ट्रॉय करके रख देता है, जिसके के साथ इन लोगों का पूरा वर्ल्ड तबाह हो जाता है। वह गोचंग इन सभी फ्लैशबैक को देख कहता है कि ये सभी सो कॉल्ड हिंट्स हैं और उसे पक्का यकीन था कि ये सिस्टम के हिंट्स उसके सबकॉन्शियस मेमोरी से ही निकाले गए हैं, लेकिन सिस्टम का ओरिजिन शायद से उसके सबकॉन्शियस मेमोरी के साथ जुड़ा हो सकता है। वह भी गोचंग को पक्का यकीन था कि फाइनल बॉस फॉरबिडन इकॉप बॉस डीमन लॉर्ड खुद है, लेकिन टाइम फ्लो की वजह से अभी तक उसका नाम सामने नहीं आया है। वह भी गोचंग एक बॉर्डरलेस सेट के बारे में बात करता है कि उसका डायरेक्ट उसका डिस्ट्रक्शन काफी ज्यादा करीब आ चुका है और किसी को क्या ही फर्क पड़ता है कि अगर कोई कीड़े के ऊपर पैर रख देता है। और वो हेलबर्ट के बारे में सोचते हुए कहता है कि अब पता नहीं क्या आहार आने वाला है। अब इसके बाद हम लोग सोकिंग और उसकी ट्विन सोल को देखते हैं। वह भी उसकी ट्विन सोल दोबारा कान भरना शुरू करती है और उसे कहती है कि यहाँ पे एक और डिमोनिक सक्सेसर है और ये लोग चुफन के बारे में ही बात कर रहे थे। इन्हें जैसे ही पता चलता है कि वो भी अकेडमी के अंदर आ गया है तो वो दोनों आपस में कहती हैं कि अब हम लोग पूरा फायदा उठाएंगे, कत्लेआम मचाएंगे और इल्जाम सब कुछ उसके ऊपर लगेगा। इस पे सोकिंग उसे कहती है कि हाँ हाँ, लेकिन मुझे इस बात का डर है कि बहुत जल्द ही कोचंग हमारी असलियत को पहचान सकता है, पता नहीं तब मैं क्या करूंगी। इस पे ट्विन सोल उसे कहती है कि करना क्या है, हमें उसे सलो कर जाना है, यानी कि डिवॉवर कर लेना है। जिसके बाद वो वहाँ पे अपनी एनर्जी से गोचंग की एक छोटी सी स्पिरिट बनाती है गुड़िया की तरह और उसे खा जाती है और सुकिंग से कहती है कि इसी तरीके से सारी समस्या खत्म। जिसपे मिंग उसे वहां से भगा देती है और उसे कहती है कि बस करो, तुम्हें अभी भी कुछ समझ में नहीं आया है। जिसपे उसकी ट्विन सोल उसे कहती है कि तुम सच में अभी भी बेवकूफ हो। अब इसके बाद हम लोग गोचंग को देखते हैं जो कि भागते हुए एल्डर्स के पास जाता है और उन्हें ये सलाह देता है कि वो भी डिमोनिक सक्सेसर को पकड़ना चाहता है। वो सभी एल्डर्स गोचंग को इतना ज्यादा कॉन्फिडेंट देखते हैं तो उससे पूछते हैं कि उसके पास कोई प्लान है, जिसपे गोचंग उन्हें बताता है कि उसके पास एक बेहतरीन प्लान है। वो सभी रात के टाइम में पहरा करने के लिए जाएंगे और एक हर एक डिसाइपल के ऊपर चेक करेंगे कहीं उनके ऊपर अटैक तो नहीं हो रहा है। कई सारे एल्डर्स को लगता है कि ये बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन उनमें से एक एल्डर जिनका नाम एल्डर मो था और यही चूफन के साथ मिले हुए हैं और वो गोचंग के प्लान के लिए मान जाते हैं क्योंकि वो बिल्कुल भी गोचंग को चूफन के बारे में पता लगने नहीं दे सकते हैं। वहीं पे गोचंग उन्हें शुक्रिया कहता है उसकी मदद करने के लिए। इस पे एल्डर मो उसे कहते हैं कि वो तो उसकी मदद करना चाहते हैं ताकि कोई भी डिसाइपल खतरे में ना रहे।
इसके बाद गोचंग अचक से वहाँ पे एक अलग प्लान बनाता है और वो एल्डर मो से कहता है कि वो एक अलग जगह देखने के लिए जाएगा और एल्डर मो अलग जगह पे जाएंगे। उन्हें गोचंग का प्लान समझ में तो नहीं आता है, लेकिन वो उसका साथ देने के बारे में सोचते हैं। जिसके बाद वो अलग साइड में चले जाते हैं जिस तरफ चूफेन था। वहीं पे वो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि पता नहीं ये क्या सोच रहा है, लेकिन जब तक चूफेन सेफ है तब तक सब कुछ ठीक है। वहीं पे गोचंग मन के अंदर सोचता है कि आपको मेरी तरफ से एक गिफ्ट मिलने वाला है, पता नहीं वो आपको पसंद आएगा या नहीं आएगा। वहीं पे हम लोग सुकिंग को देखते हैं और अभी तक जितने भी कत्ल हो रहे हैं यही लड़की कर रही है और वो दोबारा शिकार पे निकली हुई थी। इसके बाद वो अपनी आवाज को चेंज करती है और सिस्टर चेन बन के, जिसको तुमने कहीं पे भी देखा होगा, वो एक बंदे को बाहर बुलाती है। बेसिकली हवस के चक्कर में दोबारा पे ले जाने वाला था। वहीं पे वो बंदा जैसे ही सिस्टर चेन के बारे में सोचता है तो हवस के चलते भागते हुए दरवाजा खोलने के लिए चला जाता है, लेकिन जब वो दरवाजा खोलता है तो फिर उसके सामने मौत खड़ी थी और वो उसे देख के कहता है कि तुम तो सिस्टर चेन नहीं हो। लेकिन तब तक सुकिंग अंदर घुसती है और उसे मार देती है। वहीं फिर ट्विन सोल आगे से कहती है कि इसकी शकल काफी गंदी है लेकिन टेस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। इसके बाद वो उसकी सोल को खा ही रही थी कि उसी टाइम में मिंग को पता चल जाता है कि एल्डर आ रहे हैं। इसके बाद वो ट्विन सोल को लेके वहां से निकलने लगती है, लेकिन तब तक एल्डर वहां पे आ जाते हैं जो कि एल्डर मोथ हैं। वहीं पे वो भी एक और डिमोनिक सक्सेसर को देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि उन्होंने चुफेन को गलत समझ लिया है और वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि दोनों में से नकली कौन है। वहीं पे सुकिंग ट्विन सोल से पूछती है कि क्या करना चाहिए, तो वो आगे से कहती है कि लड़ाई करो और क्या करोगे। लेकिन एल्डर सुकिंग का हाथ पकड़ते हैं और उसे कहते हैं कि चुप रहो और मेरे पीछे चलो। जिससे वो दोनों हैरान होती हैं कि लड़ाई दंगा कैंसिल करके कहाँ ले जा रहे हो भाई। अब इसके बाद गोचंग वहाँ पे वाइल्ड कार्ड एंट्री मारता है और वो अचानक से आ जाता है ये कहते हुए कि उसे ऐसा लगता है कि डिमोनिक सक्सेसर आस ही पास है। इससे ट्विन सोल काफी ज्यादा हैरान हो जाती है क्योंकि ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। उसे ये भी नहीं पता है कि एल्डर क्या चाहता है और गोचंग तो मुसीबत है ही। वहीं पे गोचंग की नजर उस मोटे बंदे के ऊपर पड़ती है और वह कहता है कि इसके ऊपर डिमोनिक सक्सेसर ने अटैक किया है। वहीं पे एल्डर और सुकिंग दोनों एक दूसरे की तरफ देख के मन के अंदर सोचते हैं क्या गोचंग को साइलेंस कर देगी या मार के। वहीं पे गोचंग सुकिंग से पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, तो वो आगे से कोई जवाब नहीं दे पाती है। वहीं पे एल्डर टेलीपैथी के जरिए उसे कहता है कि कुछ भी मत कहो, नहीं तो मैं तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं कर पाऊंगा। और वो सुकिंग से पूछते हैं तुम उसे जानती हो, तुम्हारा उसके साथ रिलेशनशिप क्या है। लेकिन वहीं पे गोचंग एल्डर मो से कहता है कहीं आपको इसके ऊपर तो शक नहीं है कि ये डिमोनिक सक्सेसर है, ये मेरी मेड है और मैं दिल की कसम खा के कहता हूँ कि ये बिल्कुल भी डिमोनिक सक्सेसर नहीं है। वहीं पे सुकिंग झूठ झूठ बोल के काफी ज्यादा थक चुकी थी और वो गोचंग को सच बताने वाली थी, लेकिन एल्डर मो ऐसा नहीं होने देते हैं और वो आगे से झूठ कहने लगते हैं कि उनका सामना डिमोनिक सक्सेसर से हो गया था और वो उसको पकड़वाते उससे पहले ही सुकिंग सामने आ गई और वो सुकिंग को बचाने के लिए इसको यहाँ पे साइड में ले आए और इसी चक्कर में डिमोनिक सक्सेसर भाग गया। जिससे सुकिंग और ट्विन सोल दोनों हैरान होते हैं और एल्डर को देख के कहते हैं कि एल्डर वाह भाई, आपको तो पॉलिटिक्स में होना चाहिए, आपकी जबान से तो ओपोजिशन एक झटके में ही ढेर हो जाएगा।
वह फिर गोचंग अपनी पावर्स को रिलीज करते हुए कहता है, कहीं आपने किंग को इसलिए तो नहीं पकड़ा है क्योंकि आपको लगता है कि वो डिमोनिक सक्सेसर है। तो फिर एल्डर भी अपनी पावर को रिलीज करते हुए कहते हैं कि तुम मुझे बेवकूफ समझते हो, देख के बात करो कि तुम अपने एल्डर से बात कर रहे हो। इस पे गोचंग भी पावर को रिलीज करते हुए कहता है कि ये उसकी सुकिंग की बारी है और भले ही चाहे एल्डर वो है तो भी कोई उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो कुछ भी करेगा। इसके बाद वो दोनों ही अपनी पावर्स को रिलीज करके वहाँ पे लड़ाई दंगा करने वाले थे। वहीं पे सुकिंग की आंखों में आंसू आ जाते हैं कि गोचंग उसकी चिंता करता है। हालांकि ट्विन सोल उसे कहती है कि उसने नाटक किया है ताकि तुम्हें वो फंसा सके, वो बस तुम्हारे सामने शो ऑफ कर रहा है। लेकिन सिस्टम तो गोचंग को बताता है कि सुकिंग का दिल दोबारा पिघल गया है। अब इसके बाद एल्डर शांत होते हैं और उसे कहते हैं कि उन्हें पता है कि यहाँ पे सिर्फ एक ही डिमोनिक सक्सेसर है, इसीलिए उन्हें फालतू की बकवास नहीं करनी चाहिए और ये लड़की तुमसे आधी रात मिलने के लिए आई है, जाओ और जाके इसके साथ बात करो। वहीं पे गोचंग एल्डर मुंह से बदतमीजी के लिए माफी मांगता है। वहीं पे वो जाते हुए मन के अंदर सोचता है कि साला चुफन ने मुझे धोखा दिया, वही नकली वाला है। वहीं पे गोचंग मन के अंदर सोचता है कि जाइए जाके उसके पिछवाड़े को अच्छे से छाटिएगा। अब इसके बाद यहाँ पे तुम लोग गोचंग की एक्टिंग देखो। अब इसके बाद सुकिंग जब गोचंग की तरफ अपना हाथ बढ़ाती है तो गोचंग भाई साहब अपना हाथ खींच लेते हैं, यानी कि दिखा रहे हैं कि नाराज हैं। वहीं पे मिंग आगे से कहती है कि वो ये सब कुछ करना नहीं चाहती थी और वो माफी मांगती है। गोचंग उसे कहता है कि एक्सप्लेन नहीं करना चाहती हो कि तुम क्या कर रहे थे, मैंने तुम्हारे ऊपर इतना ज्यादा भरोसा किया लेकिन तुम अभी भी मुझसे कई सारी चीजें छुपा रही हो। अब आगे से मिंग इस तरीके से बात करती है कि ऐसा लगता है कि वो यहाँ पे बता देगी कि वह डिमोनिक सक्सेसर है, लेकिन वो गोचंग का काट देती है, ये कहते हुए कि उसे ऑक्शन के अंदर एक मिस्टीरियस जार मिला है जो कि उन सात टूल्स में से एक है जो कि दुनिया को तबाह करने के बारे में दम रखते हैं, और वो यही बात गोचंग को नहीं बता पाई थी और ये वही चीज गोचंग से छुपा के रख रही है। गोचंग उसे कहता है seven tools of world domination, तुमने मुझे इस बारे में पहले क्यों नहीं बताया। इस पे सुकिंग आगे से कहती है कि वो बताना चाहती थी, लेकिन गोचंग बात को काट देता है और उसे कहता है कोई बात नहीं है, और उसे कहता है कि वो इस बारे में ज्यादा तो नहीं सोचेगा, लेकिन वो उसे एक चीज बता देता है कि ये चीज बार बार होती जा रही है और उसे पता नहीं कि आगे ये कितनी बार होगी। एक आदमी का सब्र काफी ज्यादा कम होता है और उसे ये भी नहीं पता है कि सुकिंग उसे क्या क्या छुपा रही है, इसीलिए सुकिंग को वो सब कुछ करना चाहिए जिसके अंदर उसकी नॉलेज हो और वो उस दायरे के अंदर हो। वहीं पे गोचंग को काफी अच्छे से पता था कि सुकिंग अब अंधेरे में भी रहती है तो फिर उससे ज्यादा चिंता नहीं होगी, वो बस क्या करती है और क्या कर रही है और कहाँ पे है ये बस जानना है। क्योंकि बहुत जल्दी एल्डर मो उसे कॉन्टेक्ट करेंगे ही। और वो चुफन के बारे में सोचते हुए कहता है कि मरने से पहले चलो तुम मेरे थोड़े से काम आ ही जाओगे। अब इसके बाद हमें दिखाया जाता है सुबह के टाइम पे उस मोटे बंदे की लाश ले जाया जा रही थी जो कि दोबारा हवस के चक्कर में पीला गया था। और वहीं पे चुफन का तो मुंह बनने लगा था और वो रोने जैसी शक्ल बना लेता है क्योंकि इसका इल्जाम भी उसके ऊपर आने वाला था। एक बंदा उससे कहता है कि चिंता ना करो, जिन लोगों ने ये सब कुछ किया है उन्हें वो लोग जल्द ही पकड़ लेंगे, वो लोग यहाँ से बच के भाग नहीं सकते हैं, इसीलिए रोना बंद कर दो। जिसपे चुफन आंसू बहाते हुए कहता है कि कौन रो रहा है। अब इसके बाद हम लोग वैंग और चुचू को देखते हैं और वैंग दोबारा चुचू का दिमाग खा रही थी और उसे कहती है कि हम लोग अब अगर चाहें तो मौके का फायदा उठा के डिमोनिक सक्सेसर के बारे में पता लगा सकते हैं, लेकिन चुचू का सारा ध्यान गुचंग की दी हुई टेम्पलेट के ऊपर है।
वह वैंग उसे कहती है कि तुम्हें सुनाई दे रहा है, मैं तुमसे बात कर रही हूँ। तुम कब से बेवकूफों की तरह उस टोकन के घूरे जा रही हो? क्या उसके ऊपर गोचंग की महक है? जिससे चूचू को गुस्सा तो आता है, लेकिन वो भागने की जगह पे जवाब देते हुए कहते हैं कि तुम कब से डिमोनिक सक्सेसर के अंदर इंटरेस्ट लेने लगी, शायद से तुम्हारे पास काम करने को कोई काम नहीं है। अब वैंग आगे से स्पीच देते हुए कहती है कि वो बोर नहीं हुई है, वो डिमोनिक सक्सेसर को पकड़ना चाहती है ताकि वो दुनिया के अंदर जस्टिस और शांति ला सके। जिसपे चूचू उसे कहती है कि जाओ और जाके इंसाफ लेके आओ, मैं नहीं जा रही, मुझे अच्छे से पता है कि मैं कुछ भी कर नहीं पाऊंगी। जिसपे वैंग उसे कहती है कि तुम काफी ज्यादा बदल चुकी हो, तुम पहले वाले चूचू नहीं रहे जिसे मैं जानती थी। यहाँ तक कि तुम टेम्पल जाना भी छोड़ दी हो और यहाँ तक कि तुम कॉम्बैक्ट भी छोड़ दी हो, इसको काफी बड़ा डिजास्टर समझा जाता था। यहाँ तक कि जब भी डिमोनिक सक्सेसर का लेना देना आता था तुम काफी ज्यादा पॉजिटिव हो जाती थी, लेकिन अब तो तुमने वो भी छोड़ दिया है। अब मुझसे ये मत कहना कि साला तुम्हें गोचंग से प्यार व्यार हो गया है और तुम अपने सभी जिम्मेदारियां और ड्यूटीज भूल के उसके पीछे पड़ गई हो। कहीं तुम दोनों ने डेटिंग वेटिंग तो नहीं शुरू कर दी। जिसपे चोचो उसे पूछती है डेटिंग का क्या मतलब है। अब वैंग उसे यहाँ पे डेटिंग का मतलब 21 प्लस तरीके से समझाती है। मैं कुछ नहीं कहूंगा, बस तुम इसके हाथों का रिएक्शन देखो। सबसे पहले वो अपने हाथों से ताली बजाती है तो बेशक इस तरीके की आवाज आती है।
अरे अरे अरे।
जिसके बाद वो इस तरीके का हैंड साइन बनाती है जैसे चूचू हैरान होती है। अब इसे चूचू हद से ज्यादा हैरान हो जाती है और डायरेक्ट हमला कर देती है। और अगर तुम्हें अभी भी कुछ समझ में नहीं आया है तो फिर तुम्हारी उम्र काफी ज्यादा छोटी है, तुम मेरी वीडियो देखना बंद कर दो, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा।
मैं बर्बाद होना चाहता हूँ।
खैर अब इसके बाद हम लोग चुचू को देखते हैं जो कि तलवार लेके वैंग का पीछा कर रहे थे उसका कत्ल करने के लिए। वैंग उसे कहती है कि इतना बुरा रिएक्शन क्यों दे रही हो, तुम्हें तो शर्म नहीं आई जब तुम सवाल पूछ रही थी। चुचू उसे कहती है क्या तो इस तरीके से बताओगे, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगी पूरे ह्यूमैनिटीज इंसेक्टर के लिए। अब उसी टाइम पे वहाँ पे गोचंग आ जाता है जो कि वैंग से मिलने के लिए आया था, जिससे वो दोनों काफी हैरान होते हैं कि गोचंग ने इतनी दूर से भी उन्हें ढूंढ लिया। खैर चुचू वैंग को अकेले ही जाने को कहती है तो वैंग उसे पूछती है तुम नहीं आओगे? चुचू कहती है नहीं। अब इसके बाद गोचंग चुचू से मिलता है जाके और उसे कहता है कि तुम्हें काफी टाइम से देखा नहीं, तुम और भी ज्यादा एनर्जेटिक लग रही हो। जिसपे वैंग उसे कहती है कि काम की बात करो, क्यों आए हो यहाँ पे। जिसपे गोचंग उसे डिमोनिक सक्सेसर के बारे में बताता है और उसे कहता है कि तुमने पहले अटैक किया था तो मैंने सोचा आके मैं तुम्हें बता दूं, मेरे दिल से यही आवाज आ रही थी। वैंग उसे पूछती है क्या तुम्हारे पास कोई क्लू है? जिसपे गोचंग आगे से कहता है कि उसके पास है लेकिन कोई प्रूफ नहीं है, इसीलिए वो वैंग को यहाँ पे आगाह करने के लिए आया है कि उन दोनों को हमेशा गार्ड ऑन रखना चाहिए, यानी कि तुरंत सतर्क हमेशा। और वो यहाँ पे चुचू को एक और चीज बताता है कि डिसाइपल थे जो कि आपस में ही लड़ मरे और वहां से भाग निकले, जबकि वो दोनों एक दूसरे को जानते भी तक नहीं थे। वह भी गोचंग इस वाली बात को भी छेड़ता होगा। तुम्हें याद होगा कि गोचंग के घर के ऊपर बैंक के ऊपर हमला किया था जो गोचंग ने अपने पपेट्स के द्वारा करवाया था। गोचंग इस बात को खींचते हुए उसे बताता है कि उसके ऊपर जो अटैक हुआ था ऐसा लगता है कि demonic successor long lost method का इस्तेमाल कर रहा है, जिसको नाम वो डिमोनिक हार्ट मैनिपुलेशन देता है, जिसकी मदद से वो किसी के भी दिमाग को कंट्रोल कर सकता है और उसे जो चाहे वो परफॉर्म करवा सकता है। इसीलिए गोचंग वैंग से कहता है कि उसे सतर्क रहना चाहिए क्योंकि परछाई के पीछे भी एनिमीज हो सकते हैं और कभी भी उनके ऊपर खतरा बढ़ सकता है। वैंग उसे पूछती है क्या उसको किसी के ऊपर शक है। गोचंग आगे उसे बताता है कि अभी तो किसी के ऊपर नहीं, लेकिन उन्हें सतर्क रहना पड़ेगा, कभी भी उनके ऊपर अटैक हो सकता है, फिर चाहे रात हो या फिर अंधेरा।
वहीं पे वैंग के मन के अंदर लड्डू फूटने लगते हैं, क्योंकि गोचंग एक तो इतनी दूर से उसे यहाँ पे ये बताने के लिए आया और ऊपर से उसे सतर्क रहने के लिए भी कह रहा है और उसे ऐसा लगता है कि गोचंग उसकी सच में चिंता करने लगा है। वहीं पे वैंग गोचंग से कहती है कि वो इतनी दूर तक आया है, उन्हें ज्वाइन क्यों नहीं करता है, चूचू भी यहाँ पे है। लेकिन गोचंग आगे से साफ़ मना कर देता है। बेसिकली वो चूचू से मिलना नहीं चाहता था। वहीं पे हम लोग चूचू को देखते हैं जो कि उन सभी की बातें सुन रही थी और उसे गोचंग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो इतनी दूर यहाँ पे वैंग से मिलने के लिए आया और ये जानते हुए भी कि चूचू यहाँ पे है, उसे मिलना नहीं चाहता है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम चूचू के हालात समझ रहे होगे। अब इसके बाद हम लोग वोया को देखते हैं जो कि पता नहीं हिस्ट्री की किताब पढ़ रहा था, ये जानने के लिए कि उसके साथ क्या हुआ था और डिस्ट्रक्शन के ऑर्डर पे क्या हो चुका था। खैर इसे हिस्ट्री से ज़्यादा कुछ पता तो नहीं चलता है, बस इतना ही पता चलता है। इपोक जिस इलाके या फिर एरा में ये रहता था, वो समय के साथ ही तबाह हो गया। को फॉरबिडन इपोक कहा जाता है। जिसके बाद वो अपनी मन के अंदर सोचता है टियान जो रिकार्नेट हो चुका है, उनकी रियल उनकी लिटिल सिस्टर यानी कि जियान रिकार्नेट हो चुकी है तो फिर उसके मास्टर और दूसरे जूनियर सिस्टर को भी रिकार्नेट हो जाना चाहिए। और वो आगे से कहता है कि वो उन्हें ढूंढ के ही रहेगा। तभी उसे बाहर से काफ़ी ज़्यादा जोरों की आवाज़ आती है। हम लोग देखते हैं कि वो लोग जिस इलाके के अंदर रहते थे, वहाँ पे किसी ने अटैक किया था, जो कि और को नहीं, गोचंग भाई साहब थे। और वो टियानजुन से कहते हैं, बाहर आओ, ताकि मैं तुम्हें मार सकूँ। अब इसके बाद टियानजुन बाहर निकलता है, जो कि गोचंग से कहता है, क्या कर रहे हो भाई? हमारा पास में कोई भी लड़ाई दंगा नहीं है तो फिर तुम मेरे आदमियों के ऊपर अटैक क्यों कर रहे हो? इस पे गोचंग उसे कहता है कि कोई लड़ाई दंगा नहीं है, तुम्हारे दिमाग में कीड़े घुस गए हैं। क्या तुम भूल गए हो कि मैंने शुरुआत में ही तुमसे क्या कहा था? अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि गोचंग की टियानजुन के साथ लड़ाई होने वाली थी तो फिर ये लोग कैसे मिस कर सकते थे? साथ ही में यहाँ पे फिनिक्स लेडी और इंग्यो का बड़ा भाई, जिसका नाम प्रिंस सैन है, वो सभी भी लोग ये लड़ाई देखने के लिए आ रहे थे। अब इसके बाद हम लोग जियान को देखते हैं, जो कि अपने तोते से पूछते हैं कि गोचंग किसी को बुली कर रहा है तो फिर उसका तोता बताता है। जियान उसकी बात को ट्रांसलेट करके कहती है कि वो टियानजुन को बुली कर रहा है। इसके बाद वो रमन खाते हुए कहती है कि उसने तो कहा था कि वो मुझे बिल्कुल भी चिंता नहीं करता है तो फिर इसका क्या मतलब हुआ? और वो अपने मन के अंदर सोचती है कि कहीं वो ये तो नहीं चाहता है कि मैं उसे हमेशा फॉलो करती रहूँ। आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है? इसके रिएक्शन अलग ही रहते हैं। अब इसके बाद प्रिंसन फिनिक्स लेडी से कहता है, क्या तुम्हें भी लड़ाई दंगा देखने में मज़ा आता है? जिसपे फिनिक्स लेडी आगे से कह देते हैं कि तुम भी तो यहाँ पे गोचंग की ताकत को मापने के लिए ही आए हो। वह फिर टियानजुन गोचंग से कहता है, क्या तुम इस अकेडमी की ओवरलॉर्ड हो कि हम तुम्हें जो कुछ भी बताएँगे वो तुमसे पूछेंगे? ये बात काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल है कि आदमियों की नज़र एक औरत के ऊपर होती ही है। एक जेंटलमैन हमेशा किसी भी खूबसूरत लड़की का पीछा कर सकता है। इसीलिए अगर वो जियान के पीछे जाता है तो इसमें क्या ही बुराई है। गोचंग को इसे क्या फ़र्क पड़ता है, वो अपने काम से काम रखे। जिसपे गोचंग आगे से कहता है कि बेशक एक जेंटलमैन किसी भी ब्यूटी के पीछे जा सकता है, लेकिन तुम नहीं, साले तुम वर्दी नहीं हो। जिसपे चूफन को काफ़ी गुस्सा आता है और वो आगे से कहता है कि मैं तुम्हें इज़्ज़त दे रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम कुछ भी कर लोगे। वहीं पे कुछ लोग बात कर रहे थे कि गोचंग शुरुआत से ही टियानजुन के ऊपर गुस्सा है क्योंकि उसने गेट के बाहर जियान के ऊपर उंगली करने की कोशिश की थी। जिसपे एक बंदा कहता है कि उसे अपनी छोटी बहन की काफ़ी ज़्यादा चिंता है। वहीं पे सन फिनिक्स लेडी से पूछता है कि ये इतना ज़्यादा फ्रीक क्यों हो रहा है।
अगर इसे अपनी छोटी बहन की इतनी ही ज्यादा चिंता है तो फिर उसने पहले उसकी डॉबोन को क्यों निकाल लिया था जब वो दोनों छोटे थे, और उसने जब हड्डियों को वापस किया तो फिर जरूर इसके पीछे कोई बुरे हालात होंगे, नहीं तो वो बिल्कुल भी डॉबोन को वापस ना करता है। फिर फिनिक्स लेडी आगे से कहती है कि ऐसा भी तो हो सकता है कि वो अपनी बहन का नाम इस्तेमाल कर रहा है सिर्फ बदले के लिए, बल्कि वो असल में यहाँ पे टियांजुन को नीचे यानी सप्रेस करने के लिए आया है। जिसपे सन आगे से कहता है कि किसे क्या पता, बस इतना जान लो कि वो कोई अच्छा इंसान नहीं है, जितनी ज्यादा दूरी उसे बनाए रखोगे उतना ज्यादा फायदे में रहोगे। अब इसके बाद गोचंग वहाँ पे वर्ड की पावर इस्तेमाल करते हुए टियांजुन से कहता है कि मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि तुम इज्जत से खुद को बचा नहीं पाओगे, क्या तुम्हें बात समझ में नहीं आती है। वह फिर टियांजुन हैरान होता है इस तरीके से टेलीपोर्ट होता हुआ देख के। इसके बाद गोचंग उसके ऊपर एक साइड किक मारता है और वो उड़ते हुए दूर जाके गिरता है, लेकिन टियांजुन खुद को संभालता है, जिसके बाद वो अपनी पावर्स की मदद से वहाँ पे एनर्जी की बॉल्स बनाता है और गोचंग के ऊपर अटैक करता है। लेकिन गोचंग काफी जल्दी के साथ उन सभी को डॉज करते हुए दोबारा उसके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, जिसके बाद वहाँ पे वो दोनों इसी तरीके से फाइट करते रहते हैं। वहीं पे वो दोनों अपनी ताकत की मदद से बराबर की टक्कर दे रहे थे। इसके बाद गोचंग वहाँ पे अपनी डिवाइन शॉट्स का इस्तेमाल करता है और उन्हें टियांजुन के ऊपर अटैक करने के लिए आगे पहुंचता है। लेकिन टियांजुन उससे पहले अपने किलर मूव का इस्तेमाल करता है जो कि उसकी पर्पल की थी। बेसिकली वो उसकी केओस बोन थी, जो उसके पावरफुल अटैक्स में से एक थी, जिसे गोचंग की जो स्पिरिचुअल शॉट थी जब वो उसे टकराती हैं तो फिर उसे कुछ भी नहीं होता है और वो छू के इधर उधर चली जाती हैं। और वो हंसते हुए कहता है कि मैं तुम्हारा मुकाबला बड़ी आसानी के साथ कर सकता हूँ, मैं जियान तिन की तरह कमजोर नहीं हूँ। लेकिन उसी टाइम पे सभी लोग कहते हैं कि ऊपर देखो, तो ऊपर हम लोग देखते हैं कि उसके जो शॉट्स थी वो ऊपर जाने लगती हैं और वहाँ पे एक पावरफुल विजन बन जाता है जो कि धीरे धीरे करके एक पावरफुल ड्रैगन की शेप ले रहा था। ये देख के टियांजुन काफी ज्यादा घबरा जाता है और गोचंग से कहता है कि तुम सेक्रेट रियलम पे नहीं हो। गोचंग उसे कहता है कि मैं तुम्हें बताना भूल गया कि तुम मेरे सामने जियान चंद से अलग नहीं हो। इसके बाद गोचंग अपने ड्रैगन को ऑर्डर देता है कि हमला करो, तो फिर आसमान से वो बहुत बड़ा पावरफुल ड्रैगन नीचे की तरफ एक बीम को छोड़ने वाला था। टियांजुन जल्दी से पर्पल की से कहता है कि फुल बॉडी प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करो, जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो ड्रैगन अपनी बीम को छोड़ता है तो टियांजुन उससे टकराता है और सीधा जमीन में जा घुसता है, जिससे वो नीचे की जगह डिस्ट्रॉय हो जाती है। उसी टाइम पे सिस्टम गोचंग को बताता है कि दाओ फ्रूट पूरी तरीके से कॉपी हो चुका है। बीम की वजह से टियांजुन की हालत खराब हो गई थी, लेकिन वो अभी तक मरा नहीं था। वहीं पे गोचंग उसकी तरफ आगे बढ़ते हुए कहता है कि कचड़ा हमेशा कचड़ा ही रहेगा, इसे क्या फर्क पड़ता है कि तुम्हारे पास कैसी फिजिक और कैसी बोन्स हैं। लेकिन गोचंग आगे कुछ करता कि उससे पहले ही वहाँ पे वुया आ जाता है, जो कि गोचंग से कहता है कि उन दोनों का आपस में कोई भी लेना देना नहीं है और ना ही उसने बिल्कुल जियान के खिलाफ कुछ उल्टा सीधा काम किया है, उन दोनों को यहाँ से निकल जाना चाहिए। गोचंग उसे देखता है और उसे कहता है कि आप पिटना चाहते हो, लेकिन गोचंग अचानक से पीछे मुड़ जाता है और उनसे कहता है कि ये आखिरी सबक होगा, इसके बाद मैं तुम दोनों को ही मार दूंगा अगर दोबारा कुछ उल्टा सीधा करते हो। अब इसके बाद वो दोनों आपस में बातें करने लगते हैं कि हम लोग क्या करेंगे, गोचंग बहुत ज्यादा इविल और कमीना है और हमारे जूनियर सिस्टर यानी जियान काफी ज्यादा इनोसेंट, और मैंने फोर सिंह आई से देखा है कि वो उसके जाल के अंदर फंस जाएगी। हालांकि वो या उसे कहता है कि ये मामला जज्बाती होने का नहीं है, तुमने देखा ही है कि गोचंग कितना ज्यादा डरावना है, वो डिमोनिक सक्सेसर से भी ज्यादा डरावना है। लेकिन टियांजुन को काफी ज्यादा चिंता हो रही थी इस पे वो या उसे कहती है कि हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं, हमें अभी नहीं पता है कि गोचंग क्या करने वाला है और उसकी जो इवलनेस है वो अभी अच्छाई के पास चादर तले दबी हुई है। अब इसे टियानजुन की सांसें अटकने लगती हैं, क्या वो लोग जियान को ऐसे ही छोड़ने वाले हैं? तो भैया उसे बताता है कि उसने अभी हाल ही में पुरानी किताबों से डिस्कवर किया है कि अगर वो लोग लेक ऑफ रिकार्नेशन का हल्का सा भी पानी जियान को दे देते हैं तो वो अपनी पास्ट लाइफ की मेमोरीज को रिकवर कर लेंगे, जिससे चीजें और भी ज्यादा आसान हो जाएंगी। जिसके बाद उन्हें गोचंग से भी लड़ाई करनी नहीं पड़ेगी और वो लोग जियान को भी अपने पास ले आएंगे। इसीलिए वो यह वहां से वो पानी लेने के लिए चला जाता है। अब इसके बाद हम लोग जियान को देखते हैं जो कि गोचंग को जाते हुए देख रही थी और वो मुस्कुराते हुए सोचती है कि गोचंग ने ये सब कुछ उसके लिए किया है और वो गोचंग से दोबारा इंप्रेस हो जाती है। वहीं पे हम लोग गोचंग को देखते हैं और हमें तो पता ही है ये साला अपने फायदे के अलावा किसी के लिए कुछ भी नहीं करता है। और तुमने देखा होगा कि सिस्टम ने इसे नोटिफिकेशन दिया था कि इसने डॉ फ्रूट को कॉपी कर लिया है, तो वो डॉ फ्रूट असल में उसके केओस पर्पल की थी टियानजुन की। अब गोचंग उसे इस्तेमाल कर सकता है, भले ही ये क्लोन है लेकिन कम शक्तिशाली नहीं है। अब इसके बाद अगले दिन से वहाँ पे एकेडमी का ट्रायल शुरू हो जाता है और गोचंग की मुलाकात लैन और उसके छोटे बहन सावी से होती है, जहाँ पे उन दोनों को एकेडमी की तरफ से अच्छा ट्रीट किया जा रहा था और उन्हें रिसोर्स भी मिल रहे थे। इनकी कल्टीवेशन भी काफी ज्यादा अच्छी हो रही थी। वहीं पे लैन इन सभी चीजों का शुक्रगुजार अपनी छोटी बहन को मानता है। तो गोचंग वहां से चला जाता है ये कहते हुए कि हर किसी का नसीब वो अपने साथ लेके आते हैं, उसमें किसी की मदद नहीं रहती है। वहीं पे सुकिंग की नजर सावी की बॉडी के ऊपर पड़ती है, तुम्हें तो पता ही होगा उसके पास स्पेशल बॉडी है। अब इसके बाद वहाँ पे एक और पावरफुल कैरेक्टर आता है जिसका नाम नहीं बताया जाता, टाइटल बताया जाता है, he is king with six crown, ये है टाइटल। पहले यहाँ पे ये बात चलती थी कि टियानजुन नंबर वन है, लेकिन गोचंग से हारने के बाद अब यहाँ पे किंग विथ सिक्स क्राउन आ चुका है और वो लोग सोचते हैं कि पता नहीं दोनों में से कौन बेहतर होगा। वहीं पे किंग विथ सिक्स क्राउन गोचंग की तरफ देखता है उसे शिकार की तरह। वहीं पे गोचंग भी मन के अंदर सोचता है कि ये पहली बार है कि जब मुझे कोई शिकार की तरह देख रहा है, साथ ही में उसकी वैल्यू भी काफी ज्यादा अच्छी थी। गोचंग मन के अंदर सोचता है कि बुरा नहीं है, तुम मेरे अपोनेंट शायद बन सकते हो। अब इसके बाद वहाँ पे एल्डर्स आते हैं जो कि उन लोगों को बताते हैं कि उनका ट्रायल का जो प्रोसीजर होता है वो काफी ज्यादा नॉर्मल था, लेकिन हाल ही में उन्हें पता चलता है कि जो यिन एम्परर है वहाँ पे कुछ बदलाव आ चुके हैं। शायद से उन लोगों का सामना यिन एम्परर या फिर उससे शक्तिशाली क्रिएचर से हो सकता है, इसलिए उन लोगों ने उनकी सेफ्टी के लिए यहाँ पे टीम्स को बना दिया है। पहले तो लोग अलग अलग जा सकते थे यानी सिंगल, लेकिन अब उन्हें टीम्स के अंदर डिवाइड कर दिया है ताकि उनकी सेफ्टी को बढ़ाया जा सके। जिसके बाद वो अपने पास से बाहर निकालते हैं जिनके अंदर स्ट्रॉ रहेंगी, जिनके अंदर से स्ट्रॉ बाहर निकलेंगे। यहाँ पे चार टीम बनाई जाएंगी जिनके अंदर दो दो लीड्स होंगे और बाकी के जो डिसाइपल्स होंगे वो उन्हें चूज कर लेंगे। वहीं पे एल्डर ली हुए गोचंग से कहते हैं कि तुम पहले जाओगे, जिसके बाद वो स्ट्रॉ बाहर निकालते हैं तो गोचंग को यहाँ पे लीडर बनना था। वहीं पे लड़कियां तो काफी ज्यादा खुश हो जाती हैं और वो सोचती हैं कि वो गोचंग के ही साथ जाएंगी। जिसके बाद हम लोग चूचू को देखते हैं और उसकी किस्मत फूटी थी तो फिर उसे गोचंग के साथ जाना पड़ता है। वहीं पे मिंग को भी दूसरी टीम का लीडर बनना था।
लेकिन उसकी जो सेकंड लीडर थी, वो असल में वैंग बन चुकी थी, जो कि उसके साथ चमी होने की कोशिश करती है और उसके कंधे के ऊपर हाथ रख के कहती है कि तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी किस्मत में गोचंग नहीं लिखा था, लेकिन मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगी। कहीं तुम्हें चिंता तो नहीं हो रही कि चोचो तुम्हारे पति को चुरा लेगी, लेकिन मिंग उसके कंधे से अपने हाथ को हटा देती है और उसे कहती है कि मुझे चोचो की सेफ्टी हो रही है, आखिरकार मेरे पति को कोई परेशानी नहीं होती। जिसपे वैंग उसे कहती है कि तुम्हें भी पता है कि तुम्हारा पति अच्छा इंसान नहीं है। वहीं पे हम तीन जोकर्स को एक साथ देखते हैं और ये तीनों ही एक ही टीम में थे। वहीं पे किंग विद सिक्स क्राउन को काफ़ी ज़्यादा परेशानी थी क्योंकि वो लूजर्स के साथ टीम अप हो गया है। वहीं पे चूफन मन के अंदर सोचता है कि यहाँ पे दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, अब मैं टियांजुन के साथ दोस्ती कर सकता हूँ। वहीं पे एल्डर आगे से कहते हैं कि जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डिसाइपल होगा, यानी कि गोजिंग, उसे ही सबसे ज़्यादा काम दिया जाएगा और वही बाकी सभी टीम्स को लीड करेगा। जिसके बाद वो जियान से कहते हैं कि तुम अच्छे से काम करना। जिसमें जियान आगे से कहती है कि मुझे क्यों लीड करने का काम दिया जा रहा है भाई, मैं तो खुद ही एक डिसाइपल हूँ। अब उसे भी टीम लीडर बना दिया गया था, लेकिन कोई भी उसकी टीम के अंदर जाना नहीं चाहता था। यहाँ तक कि लोग कहते हैं कि मुझे तो फीलिंग आ रही है, अगर हम इसके साथ जाएँगे तो पक्का मारे जाएँगे। जिसपे जियान सोचती है कि साला मैं इतना भी कमज़ोर नहीं हूँ। अब इसके बाद वहाँ पे पोर्टल को खोल दिया जाता है, जिसके बाद हमें vermilion bird empire conquest team को दिखाया जाता है, जो कि गोचंग की टीम होती है। और वो चुचे की तरफ़ देखते हुए सोचता है कि पिछली बार वैंग की मदद से मुझे जेडियन मिला था और इस बार मुझे इस औरत के ऊपर भरोसा करना पड़ेगा। वहीं पे चुचो को गोचंग की साइड के बिल्कुल भी नहीं रहना था, उसका दिमाग खराब हो रहा था। अब इसके बाद हम लोग black tortoise empire conquest team को देखते हैं, जिसमें तीनों ही लूजर्स थे और ये तीनों ही एक दूसरे से नफरत करते हैं। जिसके बाद हम लोग white tiger empire conquest team को देखते हैं, जहाँ पे मिंग और वैंग थे। पता नहीं वैंग को क्या ही नशा चढ़ा हुआ था और वो मिंग के बम को छूते हुए कहती है कि सॉफ्ट है, इस फैंग मारने में मज़ा आएगा। वहीं पे मिंग को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो वैंग से कहती है कि साला अपना हाथ संभाल के रखो और मन के अंदर सोचती है कि इसे पैलेस वालों ने क्या ही सिखाया है। अब इसके बाद हम लोग चीलियाओ एम्पायर कॉन्क्वेस्ट टीम को देखते हैं, जहाँ पे इंग्यो और उसका बड़ा भाई सेन टीम को लीड कर रहे थे। जिसके बाद हमें सबसे कमज़ोर टीम को दिखाया जाता है, पर इसका टाइटल ताकतवर था Azure dragon empire conquest team. वहीं पे जियान पीछे मुड़ के देखती है तो वहाँ पे दोनों भाई थे और वो उन दोनों से कहती है कि तुम ही तो क्यों आए हो, क्या मैं साला इतना अनट्रस्टवर्दी हूँ। वहीं पे साओई मन के अंदर सोचती है कि अगर एल्डर ने रिक्वेस्ट ना किया होता तो मैं यहाँ पे ना आती। खैर जियान को इनकी रक्षा करना ही थी तो वो आगे के बारे में सोचने लगती है कि उसी टाइम पे वहाँ पे फिनिक्स लेडी आती है जो उसकी टीम को ज्वाइन करना चाहती थी, जिसपे जियान खुश नहीं होती है, उल्टा पूछती है कि तुम्हें क्यों ज्वाइन करना है, तुम तो टॉप टेन में से एक हो ना। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि एल्डरली गोचंग के पास आते हैं जो कि रिक्वेस्ट करना चाहते थे कि साओई की रक्षा करना। इस पे गोचंग आगे से कहता है कि चिंता ना करिए, मैं उनका ध्यान रखूँगा। अब इसके बाद एल्डर वहाँ पे पोर्टल से सबको वहाँ पे भेजने लगते हैं और कहते हैं कि अपना अपना ध्यान रखना। अब इसके बाद हम लोग गोचंग और सुकिंग को देखते हैं और उनकी बातों से हमें पता चलता है कि इन लोगों का पहला एम तो वन मिलियन बर्ड एम्पायर जाना है, क्योंकि ये लोग वहीं पे रुकने वाले हैं और वहीं से अपने अकेडमी के मिशन को पूरा करेंगे, टीम को लीड करेंगे। जिसके बाद इन लोगों का दूसरा मिनस यहाँ पे the seven tools of world domination को ढूंढना है, जिसपे सोकिंग आगे से बताती है कि वो दोनों जो भाई बहन है उनमें से शायद से बड़े भाई के पास उनमें से एक वेपन होना चाहिए और वो गोचंग से पूछती है क्या मुझे उसके पीछे जाना चाहिए, लेकिन गोचंग उसे मना कर देता है और कहता है कि वो खुद ही मुझे वो वेपन आके देगा, हम लोग ऐसी ही सिचुएशन खड़ी कर देंगे। अब इसके बाद हम लोग चोचो को देखते हैं जो कल्टीवेट कर रहे थे, तो फिर उसे जबरदस्ती के फ्लैशबैक्स आ रहे थे और उसका ध्यान इतना ज्यादा भटक जाता है कि वो सही से कल्टीवेट नहीं कर पा रही थी। साथ ही में उसे मिंग और गोचंग के ख्याल याद आ रहे थे कि गोचंग मिंग को कितनी अच्छे तरीके से ट्रीट करता है और उसे कितनी बुरी तरीके से, और इसी चक्कर में उसका ध्यान भटक जाता है और वो काफी ज्यादा घायल हो जाती है। वहीं पे गोचंग अचानक से टपक पड़ता है और कहता है कि जब कल्टीवेट कर रही हो तो फिर मुझे गालियां क्यों दे रही हो। जिसपे चुचू पूछती है यहाँ पे क्या लेने के लिए आए हो, जिसपे गोचंग साफ बताता है कि वो यहाँ पे थोड़ी सी मदद के लिए आया है ताकि उसे पता चल सके कि यहाँ के मेन सोर्स क्या है, जो कि इंटरनल ओवरकास्ट के ऊपर सब बाधा खड़ी कर रहा है। जिसपे चुचू साफ मना कर देती है तो गोचंग उसे कहता है कि तुम मेरी मदद पहले ही कर रही हो, मेरी आइडेंटिटी के बारे में ना बता के और चुप रह के। और गोचंग उसे कहता है कि तुमने अभी तक कितने लोगों को मारा है इनडायरेक्टली अपनी चॉइस के चलते, तुम्हें इतना ज्यादा सुकून क्यों मिल रहा है रिस्पॉन्सिबल और राइटियस बन के। तुम्हें अच्छे से पता है कि मैं ही कल्प्रिट हूँ, लेकिन इसके बावजूद तुम ये सब कुछ देख रही हो और अपनी आंखें फेरे ले रही हो। क्या तुम सच में मॉर्टल पैलेस के लिए वर्दी भी हो? इसके लिए गोचंग यहाँ पे चोचो को तोड़ रहा है कि अब तो यकीन कर लो कि तुम मेरे साथ मिल चुकी हो, अब तुम्हें ह्यूमैनिटीज पैलेस के सक्सेसर बनने का नाटक छोड़ देना चाहिए। चोचो भी फंसने लगती है और उसे लगता है कि गोचंग यहाँ पे थस में थोड़ा सा अच्छा है, क्योंकि वह यहाँ पे ओवरकास्ट क्राइसिस यानी कि समस्या को खत्म करना चाहता है जिससे कुछ लोगों की जानें जा सकती हैं। इसीलिए चोचो मदद करने के लिए मान जाती है, लेकिन उसकी एक शर्त थी। गोचंग पूछता है क्या है, तो चोचो बताती है कि तुम्हें फ्यूचर में मुझे अच्छे से ट्रीट करना पड़ेगा। लेकिन गोचंग उसे नीचे फेंक देता है और कहता है कि वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगा। जिसपे चोचो उसे पूछती है कि मुझे इस तरीके से बेइज्जत करने में तुम्हें क्या मजा मिलता है, लेकिन गोचंग जवाब तो नहीं देता है, लेकिन उसे किस जरूर कर लेता है। अब इसके बाद ये दोनों दोबारा मचाते हैं। अब देखो मैं ये चीज बोलना तो नहीं चाहता हूँ, लेकिन एक बार बोले देता हूँ क्योंकि मेरा मन नहीं मान रहा है। किसी के साथ जबरदस्ती करने से वो तुम्हारे प्यार में नहीं पड़ेगा, बल्कि ये तुम्हें अपराधी बना देगा। इसीलिए फैंटेसी को फैंटेसी में ही रहने दो और असल जिंदगी को असल जिंदगी रखो। जो लोग न्यूज व्यूज देखते हैं उन्हें पता होगा कि मैं किस बारे में बात करना चाहता हूँ। अब इसके बाद हमें वर्मिलियन बर्ड इंपीरियल सिटी दिखाई जाती है, जहाँ पे गोचंग और बाकी लोग रुकने वाले हैं और ये लोग भी उसी क्राइसिस की वजह से परेशान थे जिसको गोचंग खत्म करना चाहता है। हालांकि ये लोग आगे से बताते हैं कि इमॉर्टल एकेडमी से उनके डिसाइपल और कुछ पावरफुल लोग आ रहे हैं और वो लोग उनकी मदद कर जाएंगे और वो लोग यहाँ पे काफी अच्छे से बचाए जा सकते हैं। जिसपे लीडर आगे से कहता है कि ये उनके लिए एक छोटे से ट्रायल की तरह है, हमारी जिंदगी इसे कोई भी नाता नहीं रखती है। अगर वो किसी बड़े खतरे से सामना कर लेते हैं तो वो जब चाहे तब जा सकते हैं, लेकिन हम इस जगह को छोड़ के नहीं जा सकते हैं और शायद से यही हमारे वर्मिलियन बर्ड एम्पायर का अंत हो सकता है। साथ ही में इनका एक बेटा था जिसका नाम हाउ है और वो लोग उसे अपने पैलेस के अंदर नहीं पालते हैं, किसी और जगह पे रखा हुआ है और इसीलिए मजेस्टी को काफी ज्यादा खुशी होती है कि उनका बेटा यहाँ पे नहीं मरेगा। लेकिन उसी टाइम पे एक सर्वेंट भागते हुए आता है जो कि बताता है कि उनका थर्ड प्रिंस यानी कि हाउ वापस आ चुका है।
इसके बाद हम लोग हाउ को देखते हैं, जो कि अपने एक जूनियर ब्रदर और जूनियर सिस्टर के साथ आता है। वहीं पे उसका जूनियर ब्रदर, जिसका नाम वैंग साओ था, वो आगे से कहता है कितनी घटिया जगह है, मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे कोई सेक्रेट एम्परर रियलम का बंदा भी होगा। वहीं पे उसकी जो जूनियर सिस्टर थी, उसका नाम किंग जुआन था। ये देखने में तुम्हें किंगसू की तरह लग सकती है, क्योंकि दोनों जुड़वा बहनें हैं। आगे इनकी स्टोरी जान लेना। अब हाउ वैंग साओ के सवाल का काफी अच्छे से जवाब देता है, ये कहते हुए कि एक लड़का अपनी मदर को कभी नहीं छोड़ता, भले ही वो बदसूरत हो। एक डॉग कभी भी अपने मालिक को नहीं छोड़ता है, भले ही वो पुअर हो। इसी तरीके से किसी को भी अपनी जड़ें यानी घर को नहीं भूलना चाहिए। मुझे यहीं से तुम्हारे सेक्ट में भेजा गया था और अगर यहाँ पे कुछ भी होता है तो फिर मैं पक्का वापस आऊंगा ये चेक करने के लिए कि क्या चल रहा है। लेकिन वैंग साओ को अभी भी यकीन नहीं हो रहा था कि ये जगह हाओ जैसे बंदे को जन्म दे सकती है जो कि इतना ज्यादा पावरफुल हो। जिसपे हाओ आगे से बताता है कि मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि मेरी फैमिली इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं होगी, लेकिन इसके बावजूद मैं काफी ज्यादा शुक्रगुजार हूँ कि मैं यहाँ पे पैदा हुआ। मेरे फादर ने मुझे जो भी कल्टीवेशन रिसोर्स हो सकते थे वो सभी दिए और जब उनकी ट्रेजरी यानी कि खदान खाली हो गई तब मुझे इस जगह को छोड़ के जाना पड़ा। इस पे वैंग साओ आगे से कहता है कि आपने ये कहानी कभी सुनाई नहीं। खैर अब इसके बाद वहाँ पे हाओ के फादर आ जाते हैं तो हाओ वैंग साओ से कहता है कोई सीन क्रिएट मत करना, जब मेरे बाप से मिलना शांत ही रहना। अब इसके बाद हाओ आगे बढ़ता है और अपने बाप को पूरी तरीके से इज्जत देता है। वहीं पे हाओ को नौटंकी करता हुआ देख के वैंग साओ आगे से कहता है कि इतनी क्या नौटंकी करने की जरूरत है, बस कुछ मॉर्टल्स का एम्परर ही तो है। इस पे किंग जुआन उसे कहती है कि ब्रदर हाओ तुम्हें सुन सकता है, थोड़ा सा जबान पे लगाम दो। जिसपे वैंग साओ को घंटा फर्क नहीं पड़ता था क्योंकि उसे अच्छे से पता था कि हाओ उसे कुछ भी नहीं करेगा क्योंकि सुप्रीम केव ऑफ हेवन बिना उसकी वैंग फैमिली के ऑपरेट यानी नहीं चलेगी और बिना उसकी वैंग फैमिली के हाओ कभी इतना शक्तिशाली हो ही नहीं पाता। किंग जुआन को काफी ज्यादा गुस्सा आता है लेकिन इसके बावजूद वो कुछ कह नहीं पाती है। अब उसी टाइम पे वहाँ पे गोचंग और उसकी टीम के जितने भी लोग थे वो सभी शिप से वहाँ पे आ जाते हैं। वे जब वो लोग इस जगह को देखते हैं तो काफी ज्यादा हैरान होते हैं क्योंकि उन्हें लगा था कि ये वर्मिलियन बर्ड एम्पायर होगा जो कि वर्मिलियन बर्ड क्लैन के साथ थोड़ी देर के लिए एफिलिएटेड है, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया है क्योंकि ये काफी ज्यादा छोटा सा किंगडम है जिसपे कुछ लोग बताते हैं कि यहाँ पे कई बार हमले वमले हुए हैं, इसीलिए जो ताकतवर लोग होते हैं वो पहले ही काफी जगह को हड़प चुके हैं। वहीं पे हाउ अपने फादर से पूछता है कि ये क्या है, तो वो आगे से बताते हैं कि इमॉर्टल एकेडमी ने कुछ डिसाइपल्स को भेजा है ताकि वो मुसीबत को कम कर सकें। और इस बात से काफी ज्यादा निराश होता है कि सिर्फ यहाँ पे डिसाइपल्स को भेजा गया। वहीं पे वैंग साओ मन के अंदर सोचता है कि पता नहीं वो लोग कितने ज्यादा शक्तिशाली होंगे, क्या वो मेरी केव ऑफ हेवन से ज्यादा शक्तिशाली हैं या फिर उनकी इमॉर्टल एकेडमी। इस पे किंग जुआन आगे से कहती है कि उनके डिसाइपल्स कमजोर नहीं है, खासकर रैंक्ड डिसाइपल। वहीं पे हाओ को भी समझ में आ जाता है कि जो डिसाइपल्स भेजे गए हैं उन्हें उनकी वर्मिलियन बर्ड क्लैन से घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि वो मरता है या जीता है, उन्हें सिर्फ ट्रायल्स के बारे में ही फिक्र है। इसीलिए हाओ को समझ में आ जाता है कि उसे ब्रेक थ्रू करना ही पड़ेगा अगर उसे अपने क्लैन को बचाना है। वहीं पे हाओ उन दोनों से कहता है कि चलो चल के हम लोग इंतजार करते हैं और आराम कर लेते हैं, तुम्हारे टेम्पर के साथ मुझे पता है कि तुम उनके साथ पक्का न पक्का कोई सीन कर ही दोगे। वो लोग भी इस बात को समझते हैं और वहां से आराम करने के लिए चले जाते हैं। लेकिन वहीं पे किंग जुआन को कुछ अजीब सा ऑरा महसूस होता है जो उसे जाना पहचाना लगता है।
और ये और कुछ नहीं, सुकिंग के साथ ही जुड़ा हुआ था। वहीं पे सुकिंग के दिल में अचानक से दर्द होने लगता है और उसकी वैल्यू बढ़ने लगती है। गोचंग पूछता है, तुम्हें क्या हुआ? तो सुकिंग कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है। और उसी टाइम पे सिस्टम की तरफ़ से गोचंग को नया मिशन आ जाता है, जो कि सुकिंग की तरफ़ से था। गोचंग अपने मन के अंदर सोचता है कि ये लोअर रियलम की छोटी सी लड़की के पास अचानक से ये मिशन कहाँ पे आ गया। वहीं पे सुकिंग को भी अजीब सी फीलिंग महसूस हो रही थी। अब इसके बाद वहाँ पे चूचू आती है तो सभी लोग उसे पूछते हैं कि आप कल रात आराम से आराम की, मैंने सुना था कि आप अपनी केव के अंदर सुबह पाँच बजे तक कल्टीवेट कर रही थी। वहीं पे गोचंग भी उसे छेड़ते हुए कहता है कि तुमने काफ़ी अच्छे से आराम किया होगा, अब क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो इस ट्रायल को पास करने में? वहीं पे वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि अगर चूचू उनकी मदद करेगी तो वो काफ़ी आसानी के साथ ही इस क्राइसिस को खत्म कर सकते हैं और अपने ट्रायल को जल्दी पूरा कर सकते हैं। वहीं पे चूचू आगे से कहते हैं कि गोचंग खुद में ही इतना ज़्यादा काबिल है तो फिर उसे मदद करने की क्या ही ज़रूरत है। लेकिन गोचंग उसे कहता है कि तुम ऐसा थोड़ी ना कह सकती हो, तुम काफ़ी ज़्यादा हम्बल हो और मैंने पहले ही तुम्हारी पावर को कई बार एक्सपीरियंस कर लिया है। वहीं पे कई सारे मासूम बच्चे होते हैं और उन्हें ये बात समझ में नहीं आती है और उन्हें ऐसा लगता है कि गोचंग और चूचू ने कई बार लड़ाई की है और उन लोगों को इस बारे में पता नहीं चला और चूचू भी अपनी स्ट्रेंथ को छुपा के रखती है। उनमें में से एक लड़की होती है जिसे डबल मीनिंग काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाती है और वो मन के अंदर सोचती है कि मैं इन बच्चों के बीच में कहाँ फंस गई, ये कितने ज़्यादा नादान है। गोचंग ने इनडायरेक्टली कह दिया है कि वो चूचू के साथ कई बार सो चुका है और उसे चूचू के स्टेमिना के बारे में अच्छे से पता है। वहीं फिर चूचू को इससे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो गुस्से में फूलने के अलावा और कुछ कर नहीं पाती है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि हाउ के जो फादर थे वो उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा इज़्ज़त दे रहे थे। बेसिकली यहाँ पे पहले भी कई लोग आते होंगे ट्रायल के लिए और वो काफ़ी ज़्यादा घमंडी और कमीने रहते होंगे और बेसिकली इनकी पावर और औहदा भी काफ़ी ज़्यादा कम होता था उन जूनियर से, इसीलिए इन्हें दब के ही रहना पड़ता था। हालाँकि गोचंग इनकी काफ़ी ज़्यादा इज़्ज़त करता है और कहता है कि डरने की ज़रूरत नहीं है, वो लोग यहाँ पे रहने के लिए आए हैं और क्राइसिस को सॉल्व करके चले जाएँगे और उन्हें ज़्यादा परेशानी नहीं देंगे। वहीं पे चूचू को काफ़ी अच्छे से पता था कि ये साला दिखावा करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ता है और अभी भी दिखावा कर रहा है। रात के दौरान गोचंग की मुलाकात उसके खबरी बैटमैन से होती है, जो कि उसे बताता है कि यहाँ के जो एम्परर का बेटा है हाउ, वो चाइल्डहुड से ही काफ़ी ज़्यादा कमाल का टैलेंट रखता था, लेकिन इनके पास रिसोर्स नहीं थे, तो फिर इन लोगों ने इसे वैंग फैमिली के अंदर भेज दिया जहाँ पे वो रिसोर्स रखता था और वहीं से ही पावरफुल बन के वो वापस आया है। वहीं पे गोचंग को शक था शायद से हाउ का reincarnation कोई सुप्रीम बीइंग हो सकता है, हालाँकि वो इसे अभी के लिए छोड़ देता है। और वहीं पे चूचू पहले ही काम पे लग चुकी थी इंटरनल ओवरकास्ट के पीछे के बारे में पता लगाने के लिए कि वो कहाँ पे है, और गोचंग का काफ़ी ज़्यादा समय इससे बच सकता था। हालाँकि वो अभी गोचंग से मिलना नहीं चाहती है। इसके बाद वो अपने बैटमैन से पूछता है क्या सुकिंग ने अपने कदम बढ़ाना शुरू कर दिए हैं, तो बैटमैन बताता है कि हाँ उसने शुरू कर दिए हैं। इसके बाद गोचंग सिस्टम से पूछता है क्या उसका मिशन उसके बैकग्राउंड से रिलेटेड है, इस पे सिस्टम हाँ कहता है। अब गोचंग को समझ में आ जाता है कि उसे सुकिंग के हर एक कदम के ऊपर काफ़ी अच्छे से नज़र रखनी पड़ेगी। वह पे गोचंग का प्लान ये था कि अब वो पूरे dragon vein of vermilion empire को टुकड़ों में बांट देगा और उसे निगल जाएगा, जैसा कि उसने एशियन कॉन्टिनेंट के साथ किया था।
वहीं पे हाओ को पता चल जाता है कि गोचंग और चोजो यहाँ पे आए हुए हैं और उसने भी गोचंग के बारे में काफी ज्यादा सुन रखा था कि वो काफी ज्यादा शक्तिशाली है, लेकिन उसे एक बात समझ में नहीं आती है कि वो यहाँ पे उसके फादर से इतना ज्यादा विनम्र होके बात क्यों कर रहा था। वहीं पे उसके फादर कहते हैं कि तुम दोनों एक ही जनरेशन से हो, शायद से तुम दोनों अच्छे दोस्त बन सकते हो। वहीं पे किंग जुआन को वही फीलिंग बार बार महसूस हो रही थी और वो काफी ज्यादा ताकतवर भी होती जा रही थी। जिसके बाद वो उन लोगों से बताती है कि वो वॉक के लिए जा रही है और वहाँ से निकल जाती है। वहीं पे वैंग साओ उसके पीछे जाता है, पता नहीं क्यों, जबकि वो मना कर देती है। वहीं पे फादर को उन दोनों की चिंता हो रही थी तो हाओ कहता है कि जाने दो, उन दोनों के पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बैकग्राउंड है और उनकी एबिलिटीज भी काफी ज्यादा ताकतवर हैं, वो इतनी आसानी के साथ मसड़े में नहीं फंसेंगे, लेकिन खासकर साओ वैंग थोड़ी सी परेशानी कर सकता है। इसके बाद जब साओ वैंग बाहर निकलता है तब तक किंग जुआन वहां से गायब हो चुकी थी। अब इसके बाद वैंग साओ वहां पे अपने एल्डर जुआन को बुलाता है और उनसे कहता है किंग जुआन के बारे में पता लगाओ। तो वे इधर उधर देखते हैं तो फिर उन्हें किंग जुआन दिखाई जाती है जो कि असल में सुकिंग होती है, क्योंकि कपड़े चेंज हो चुके हैं, लेकिन उन दोनों को ये बात नहीं पता होती है कि यहाँ पे बड़ी बहन भी है, इसीलिए वो दोनों उसके पीछे जाने लगते हैं ये चेक करने के लिए कि वो क्या करने वाली है। अब इसके बाद हम दोनों बहनों को देखते हैं जो कि एक दूसरे से टकरा जाती हैं और उन्हें ये समझने में देर नहीं लगती है कि एक छोटी बहन है और एक बड़ी बहन है। सोकिंग बड़ी बहन है और किंग जुआन छोटी बहन है। अब इसके बाद सोकिंग अपनी बहन से पूछती है कि उनकी मदर कैसी है, तो फिर वो बताती है कि उन्हें घर के अंदर अरेस्ट करके रखा गया है, उनके भागने की वजह से उनकी शादी तय कर दी गई है और इससे पूरी फैमिली ही काफी ज्यादा शर्मनाक मंजर से गुजर रही है और उसे काफी ज्यादा दुख होता है कि वो अपने टैलेंट के साथ उनकी मदद नहीं कर सकती है। हालांकि सुकिंग उसे बिल्कुल भी दोष नहीं देती है और उससे कहती है कि उसकी लाइफ भी काफी ज्यादा कठिन होगी। वहीं पे किंग जुआन अपनी बड़ी बहन से पूछती है कि तुम ऊपर कैसे आई। इस पे सुकिंग उसे बताती है कि लंबी कहानी है, जिसके बाद वो दोनों बैठ जाती हैं और एक दूसरे के साथ बातें करते हुए लंबी कहानी को बिता देती हैं। हमें सुकिंग की लाइफ के बारे में सब कुछ पता है कि वो भी गोचंग की मेड है और कहीं भी जा सकती है, इसीलिए किंग जुआन आगे से कहती है कि वो अपनी लाइफ फैमिली के अंदर ही बिताती है और किंग जुआन अपनी फैमिली के लिए वो सभी काम करती है जो वो चाहते हैं ताकि वो अपनी मदर को बचा सके। लेकिन तुम्हें तो पता ही है हर किसी को अपनी लाइफ से अपोजिट लाइफ चाहिए होती है, इसीलिए किंग जुआन कहती है कि उसे सुकिंग की लाइफ जीनी है, भले ही वो एक मेड की तरह है लेकिन इसके बावजूद वो आजाद है। इसीलिए सुकिंग यहाँ पे आइडिया निकालती है और वो अपनी छोटी बहन से कहती है कि चलो हम दोनों अपनी पहचान बदल लेते हैं, अब इससे किसी को भी कुछ भी नहीं पता चलेगा, एक तो हम दिखने में सेम हैं और कोई भी कुछ बता नहीं पाएगा। लेकिन किंग जुआन आगे से कहती है कि अगर वो लोग पकड़े गए तो फिर क्या होगा। लेकिन सुकिंग अपने पास से एसेंट स्पेल बाहर निकालती है जो उनके ऑरा को छुपा सकता है और अगर वो लोग सावधान रहती हैं तो सब कुछ ठीक रहेगा। बस किंग जुआन को इतना ध्यान रखना है कि गुचंग उसके बारे में कुछ भी सस्पिशियस पता न लगा ले और अगर उसे कुछ भी जरूरत पड़ेगी तो वो उसकी मदद कर देगी और यही एक तरीका है उसकी इच्छा को पूरा करने का। जिसके बाद वो अपनी आइडेंटिटी को स्विच कर लेती है तो फिर किंग जुआन अपनी कहानी उसे बताना शुरू करती है। वहीं फिर सुकिंग की ट्विन सोल बाहर निकलती है और उसे कहती है कि तुम तो गोचंग की भी माँ निकली।
साला तुम अपनी छोटी बहन को ही ठगे ले रही हो। हालांकि सुकिंग उसे शांत करा देती है ये कहते हुए कि आइडेंटिटी को एक्सचेंज करना हमारे लिए ही फायदेमंद है, इससे मेरी छोटी बहन की भी मदद मिल जाएगी और हम गोचंग की नजरों से भी बच पाएंगे, जो हम पे शक करता है वो मिट जाएगा और साथ ही में हम आगे जो कांड करने वाले हैं उसमें भी हमें काफी ज्यादा फायदा होगा। और फायदे की बात सुन के ट्विन सोल को कोई भी दिक्कत नहीं थी और वो इसके लिए परमिशन दे देती है। अब इसके बाद वो दोनों अपनी आइडेंटिटी को स्विच कर लेते हैं और सुकिंग अपनी बहन को खास कर एडवाइस देती है कि गोचंग के सामने होशियार बनने की कोशिश मत करना, नहीं तो वो तुम्हें कच्चा चबा जाएगा और कोई बचा भी नहीं पाएगा। अब इसके बाद वो दोनों अपने कपड़ों को भी वहाँ पे चेंज कर लेती हैं। अब इसके बाद हम लोग किंग जुआन को देखते हैं जिसने सुकिंग के कपड़े पहने हुए थे। अब वो गोचंग से मिलने के लिए जा रही थी, लेकिन उसे चिंता हो रही थी कि गोचंग के सामने वो क्या कहेगी और क्या करेगी। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे वैंग साओ आ जाता है जो कि उसे पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, क्योंकि किंग जुआन यहाँ पे सुकिंग बनी हुई थी तो वो सुकिंग की तरह एक्टिंग करती है और वैंग साओ को इग्नोर करते हुए आगे बढ़ने लगती है। हालांकि वैंग साओ उसे कहता रहता है कि मैं तुमसे बात कर रहा हूँ किंग जुआन, लेकिन किंग जुआन उसकी बातों को इग्नोर कर रही थी। लेकिन वैंग साओ अपनी हद पार कर देता है और उसके कंधे के ऊपर हाथ रख के कहता है कि मैं सिर्फ हाओ की वजह से ही तुम्हें जूनियर सिस्टर कहता हूँ, तुम्हें अपनी औकात नहीं भूलनी चाहिए और ये भी मत भूलो अपने एंसेस्टर के बारे में, क्योंकि किंग जुआन अब यहाँ पे किंग जुआन तो थी नहीं, वो सुकिंग होने का पूरा फायदा उठाती है और सारी भरास निकाल देती है। उस पर यह कहते हुए कि तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे बिलोंग करती हूँ, जिसके बाद वो उसके पेट के ऊपर खींच के लात मारती है। वैंग साओ उसके ऊपर चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे ऊपर हमला करो, क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी जी फैमिली तुम्हें बचा सकती हो? वहीं पे किंग जुआन को तो ये बचपन से ही करना था और सुकिंग की बॉडी की वजह से अब वो कर भी पा रही थी, जिसके बाद वो अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है। लेकिन उसी टाइम पे वहां पे वैंग साओ का एल्डर आ जाता है जो कि उसे पीछे धकेल देता है। किंग जुआन आगे से कहते हैं सेक्रेड लॉर्ड रियलम, अगर यंग मास्टर यानी गोचंग को इसके बारे में पता चलता है तो फिर तुम्हें कोई भी नहीं बचा सकेगा। वहीं पे एल्डर को भी थोड़ा सा अजीब लगता है कि किंग जुआन अजीब सी बातें कर रही है, लेकिन वैंग साओ आगे से कहता है कि उसका दिमाग खराब हो गया है, उसे जल्दी से सप्रेस करो, जिसके बाद हम उसे अच्छा सा सबक सिखाएंगे। और एल्डर ऑर्डर को मानते हुए वहां पे अपनी आवर को रिलीज करता है और अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है। हाओ को ये एरो महसूस होता है और वो तुरंत वो चेक करने के लिए वहां पे तेजी की तरफ आगे बढ़ने लगता है और मन के अंदर सोचता है कि पता नहीं ये लोग क्या कर रहे हैं। वह गोचंग ये सब कुछ देख रहा था और अपने मन के अंदर सोचता है कि यहाँ पे प्रिंस के बीच में सेक्रेड लॉर्ड का भी औरा है, ऐसा लगता है कि यहाँ पे सभी चीजें अपने हिसाब से चलने लगी हैं, शायद से अब विलन को यहाँ पे अपना जलवा दिखाना चाहिए। वहीं पे हम लोग सुकिंग को देखते हैं जिसे पता चल जाता है कि वो एल्डर का सामना आसानी के साथ नहीं कर सकती है और वो अटैक्स को इधर उधर डॉज करते रहती है। वहीं पे वैंग साओ एल्डर से कहता है कि पूरी ताकत से अटैक करो, जो होगा वो देखा जाएगा। इसके बाद वो अपनी पूरी ताकत से किंगजो के ऊपर अटैक करते हैं, लेकिन उसी टाइम पे हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे हवा आ जाता है जो कि उस अटैक को डिफ्लेक्ट कर लेता है और वैंग साओ से पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो, जिसपे वैंग साओ जवाब देता है कि जूनियर सिस्टर पागल हो चुकी है, उसने मुझे मारने की कोशिश की, इसीलिए एल्डर को एक्शन लेने के लिए बाहर आना पड़ा। हाओ को इस बात के ऊपर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है और वो कहता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता है कि जूनियर सिस्टर अटैक करे।
वहीं पे किंग जुआन नाटक करते हुए कहती है कि कौन तुम्हारी सिस्टर है, मेरा नाम सुकिंग है। उसी टाइम पे वहाँ पे सुकिंग आ जाती है जो कि किंग जुआन बनी हुई थी और वो उन लोगों से पूछती है कि यहाँ पे क्या चल रहा है, मुझे धमाके की आवाज सुनाई दी। और वो सभी लोग वहाँ पे एक और एक और किंग जुआन को देख के हैरान हो जाते हैं। वैंग साओ हैरान होकर पूछता है कि यहाँ पे दो दो किंग जुआन क्या कर रही हैं। वहीं पे एल्डर आगे से कहता है कि कुछ तो गड़बड़ है, सावधान रहना। वहीं पे हाओ भी यही पूछता है कि चल क्या रहा है, जिनमें से कोई भी जवाब कोई नहीं देता। और उसी टाइम पे वहाँ पे गुचंग एंट्री मारता है जो कि प्रेशर को रिलीज कर रहा था और वो उन सभी से पूछता है कोई मुझे बताएगा कि यहाँ पे चल क्या रहा है, तुम लोग क्राइसिस को छोड़ के आपस में ही लड़ाई कर रहे हो, तुम्हें कुछ ज्यादा ही शौक चढ़ा है क्या लड़ाई दंगा करने का। वहीं पे वो सभी लोग गुचंग के प्रेशर से काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और उन्हें समझ में आ जाता है कि यही गु फैमिली का यंग मास्टर है। हालांकि हाओ के ऊपर गुचंग का कुछ ज्यादा असर हो नहीं रहा था। वहीं पे किंग जोन पहली बार गुचंग को देखती है और उसे समझ में आ जाता है कि यही उसकी बड़ी बहन का यंग मास्टर है। अब यहाँ पे गुचंग को नहीं पता है कि दोनों ने अपनी आइडेंटिटी को स्विच कर लिया है, इसीलिए वो आता तो सुकिंग के पास ही है क्योंकि उसे फील हो जाता है और वो उसे पूछता है कि यहाँ पे चल क्या रहा है और तुम क्या कर रही हो। लेकिन सुकिंग किंग जुआन बनी हुई थी तो वो गुचंग को ना पहचानने का नाटक करती है और पूछती है कि हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं यंग मास्टर। वहीं पे गुचंग को ये तो पक्का यकीन था कि ये सुकिंग है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता है कि इसने इस तरह की ड्रेस क्यों पहनी हुई है और ऐसा बिहेव क्यों कर रही हो। और उसी टाइम पे वहाँ पे किंग जुआन आती है जो कि सुकिंग बनी हुई थी और वो गुचंग से पूछती है कि आप आखिरकार यहाँ पे आ ही गए। अब यहाँ पे गोचंग दो दो सुकिंग को देख के काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है और उसे कुछ भी समझ में नहीं आता है। इसके बाद वो असली वाले सुकिंग की तरफ देखता है और उसे ऊपर की तरफ उसकी लक वैल्यू दिखाई दे जाती है और उसे समझ में आ जाता है कि यही सुकिंग का मिशन है और उन्होंने पहले ही अपनी बॉडी और सॉरी अपनी आइडेंटिटी को स्विच कर लिया है। जिसके बाद वो असली वाले सुकिंग से दूर हो जाता है और किंग जुआन से चिपकते हुए कहता है कि माफ कर दो, मैंने तुम्हें गलत पर्सन समझ लिया था। जिसके बाद वो किंग जुआन से पूछता है कि तुम्हें इतनी बुरी तरीके से बुली किसने किया। हालांकि किंग जुआन को चोटें बिल्कुल ना के बराबर लगी हुई थी, लेकिन वो एक्टिंग ऐसे कर रहे थे जैसे किसी ने उसका गुर्दा निकाल लिया हो। इसके बाद वो वैंग साओ और उसके एल्डर की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि इन लोगों ने मुझे हैरास किया है और मेरे ऊपर अटैक किया। वहीं पे गुचंग उन लोगों से कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम लोग मेरे ही इंसान को, मेरे पर्सन को परेशान करने की कोशिश कर रहे हो। वहीं पे किंग जुआन गुचंग से माफी मांगती है उसे रात के टाइम पे परेशान करने के लिए, लेकिन गुचंग उसे गोद में उठा लेता है और उसे कहता है तुम्हारे इंटरनल ऑर्गन्स तो ठीक है ना, उन्हें ज्यादा परेशानी तो नहीं हुई। और वो किंग जुआन की काफी ज्यादा केयर कर रहा था। इसे किंग जुआन भी काफी ज्यादा हैरान होती है कि इतना ताकतवर इंसान इतना ज्यादा प्यार से उसकी बहन को ट्रीट करता है और उसे लगता है कि उसकी बहन काफी ज्यादा खुश होगी। जिसके बाद वो बड़े प्यार से उसे नीचे भी रख देता है, ये कहते हुए कि आराम करो। वहीं पे ट्विन सोल जले पे नमक छिड़कते हुए सुकिंग से कहती है कि देखा तुम्हारी लेट छोटी बहन को, वो तो तुमसे भी ज्यादा तेज है, वो पूरे मौके का फायदा उठा रही है तुमको गोचंग की साइड से रिप्लेस करने का। हालांकि सुकिंग उसे चुप रहने को कहती है। अब इसके बाद गोचंग उन दोनों से कहता है बताओ भाई कैसे मारना चाहते हो। वहीं पे वैंग साओ आगे से कहता है कि ये गलत फहमी है, तुम देख ही सकते हो कि दोनों दिखने में एक जैसी हैं और मैं सच में कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, ये मारने वाला था, नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता है कह रहा है। वहीं पे गोचंग उन लोगों से कहता है कि तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या चाहते हो कि मैं खुद से ये काम करूं। और वो पलक झपकते ही उन दोनों के पीछे आ जाता है।
वहीं पे वैंग साओ इससे काफी ज्यादा घबरा जाता है क्योंकि उसने आज तक इतना ज्यादा डर पहले कभी महसूस नहीं हुआ था। क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम इतनी आसानी के साथ मुझे बुली कर सकते हो? लेकिन अगले ही पल वो अपने घुटनों पे आ जाता है और गोचंग से माफी मांग लेता है और उसे कहता है कि मुझे आप फाट की तरह समझे, यानी कि पाद, और मुझे उसे तरीके से जाने दें। वहीं पे गोचंग किंग जुआन से पूछता है कि तुम इनके साथ किस तरीके से निपटना चाहती हो। वहीं पे किंग जुआन आगे से कहती है कि आपकी जैसी इच्छा है वैसी करिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और वो अपने मन के अंदर सोचती है कि ये बहुत ज्यादा डरावना इंसान है, मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ, मैं इसे बिल्कुल भी अपनी आइडेंटिटी के बारे में डिस्कवर करने नहीं दे सकती हूँ। बड़ी जल्दी पता चल गया कि आइडेंटिटी स्विच करके काफी बड़ी गलती कर दी है। वहीं पे गोचंग तो डायरेक्ट वैंग साओ को मारने ही वाला था, लेकिन वैंग साओ एल्डर के ऊपर इल्जाम लगा देता है और कहता है कि इसे ने किया है, तुम्हारी मेट के साथ जो कुछ भी करना था मैंने कुछ भी नहीं किया। वहीं पे एल्डर इस चीज को एक्सेप्ट कर लेता है और आगे से कहता है कि उसने ये सब कुछ किया है और वो अपने दोनों हाथ देने के लिए मानता है और वो अपने दोनों हाथ कुर्बान कर देगा अपोलॉजी के तौर पे। गोचंग कहता है कि तुम्हारे हाथों की मैं क्या करूंगा, लेकिन ये इतना काफी नहीं है। जिसके बाद वो उनके ऊपर एक जोरदार अटैक करता है और उनके दोनों हाथ उखाड़ लेता है। वहीं पे हाउ से हमें पता चलता है कि गोचंग ने डायरेक्ट एल्डर के सोर्स के ऊपर अटैक किया है, इसे के लिए उसने कल्टीवेशन छीन ली है। अब इससे हाउ को समझ में आ जाता है कि गोचंग बिल्कुल भी काइंड हार्टेड पर्सन तो बिल्कुल नहीं है जैसा उसके फादर को लगता है। वहीं पे एल्डर गोचंग से बस यही कहता है कि मेरे मास्टर के ऊपर दया दिखाना। वहीं पे किंग्स वन गोचंग का ये वाला रूप देख के काफी ज्यादा घबरा जाती है। वहीं पे सोकिंग की ट्विन सोल आगे से कहती है कि मैं इसके ऑरा को अप्रिसिएट करती हूँ, ये तो तुमसे भी ज्यादा डिमोनिक सक्सेसर लगता है। इस पे सोकिंग उसे कहती है कि तुमने देखा नहीं है कि वो बाहर वालों के साथ बिल्कुल भी अच्छे से ट्रीट नहीं करता है और ना ही उनकी बिल्कुल भी इज्जत करता है। इस पे ट्विन सोल आगे से कहती है कि तुम बेवकूफ हो, तुम कौन से इनसाइडर्स के बारे में बात कर रही हो, क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम उसके इनसाइडर्स में से एक हो? मुझे तो ऐसा लगता है कि वो सिर्फ अपने फियांसे के लिए ही इंसान है, बाकी सभी के लिए तो वो डीमन से भी ज्यादा बढ़ के है। अब इससे दोबारा सुकिंग को बुरा लगता है और मैं इसके पेशेंस की दाद देता हूँ कि ये अभी तक गोचंग के साथ चिपकी हुई है। खैर वहीं पे गोचंग वैंग साओ को घूरते हुए कहता है कि अच्छा प्रोटेक्टर है, लेकिन ऐसा लगता है कि वो तुम्हें इस बार प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। अब इसे वैंग साओ को हाओ के अंदर उम्मीद दिखाई देती है कि वही उसे बचा सकता है, जिसके बाद वो हाओ की तरफ भागने लगता है ये कहते हुए कि मुझे बचा लो, मेरी फैमिली तुम्हें अच्छे से ट्रीट करेगी। अब हाओ को मजबूरन उसकी मदद करना ही पड़ता है, जिसके बाद वो गोचंग से रिक्वेस्ट करता है कि वो साओ को उसकी खातिर माफ कर दे क्योंकि वो सुप्रीम केव हेवन का डिसाइपल है और साथ ही में वर्मिलियन बर्ड एम्पायर का तीसरा प्रिंस भी। लेकिन गोचंग आगे से उससे भी यही कहता है कि तुम मुझे उसे माफ करने के लिए कह रहे हो, क्या तुम मेरे खिलाफ जाना चाहते हो? वह गोचंग उसकी लक वैल्यू को चेक करने की कोशिश करता है तो फिर उसे कुछ भी नहीं पता चलता है कि कितनी वैल्यू है। अब इसके बाद वहाँ पे बाकी सभी लोग भी इकट्ठा हो जाते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि बवाल होने वाला है। वहीं पे हाँ गोचंग से साफ कहता है कि वो उसके खिलाफ नहीं जाना चाहता है, बस गोचंग चाहता है कि वो थोड़ी सी दया दिखा के वैंग साओ को जाने दे।
वहीं पे गोचंग आगे से साफ कहता है कि वो पहले तो उसे जिंदा रखने वाला था, लेकिन अब उसने अपना मन बदल लिया है और उसे घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि उसके पीछे बैकग्राउंड क्या है या फिर उसके पीछे कौन सा बैकग्राउंड है। वो उसे दोबारा पूछता है, क्या तुम उसे अभी भी प्रोटेक्ट करना चाहते हो? वहीं पे हाउ अपने मन के अंदर सोचता है कि वो यहाँ पे गोचंग से तो बिल्कुल भी नहीं डरता है, लेकिन उसकी जो फैमिली है वो बहुत ज्यादा खतरनाक है, लेकिन इसके बावजूद वो इतने छोटे मामले के पीछे बवाल नहीं करेंगे और ऊपर से वैंग फैमिली को वैंग फैमिली के सन को बचाना काफी ज्यादा जरूरी है, नहीं तो उसके क्लैन को दिक्कत हो सकती है। और वो गोचंग से दोबारा वैंग साओ को माफ करने के लिए कहता है, लेकिन गोचंग उसकी बातों को इग्नोर करते हुए उसके ऊपर डायरेक्ट अटैक कर देता है, जिसपे हाओ भी सामने से अटैक करता है और दोनों के अटैक आपस में टकरा के न्यूलीफाई हो जाते हैं। वहीं पे हाओ गोचंग की बेइज्जती कर देता है, ये कहते हुए कि तुम एक रैंक्ड डिसाइपल हो अकेडमी के अंदर, लेकिन इसके बावजूद तुम बिना किसी परेशानी और किसी वजह के दूसरे को बुली कर रहे हो। अगर तुम्हारे पास तुम्हारी गो फैमिली ना होती और तुम्हारे पास पावर और स्टेटस ना होता, तुम कभी भी ये चीज नहीं समझ पाओगे कि मुझ जैसा बंदा जो कि छोटी कंट्री से आता है वो लोअर रियलम से कदम कदम बढ़ा के इतना ज्यादा शक्तिशाली हुआ है। गोचंग को समझ में आ जाता है कि उसकी पावर गोचंग से ज्यादा है, इसीलिए उसके प्रेशर के नीचे उसे कुछ भी नहीं हुआ था। और गोचंग उसे कहता है कि तुम्हारी जबान काफी ज्यादा तेज है। अब इसके बाद गोचंग वहाँ पे बोलना शुरू करता है तो वो अपने शब्दों का जालों का इस्तेमाल करता है, ये कहते हुए कि वो लोग यहाँ पे इतनी दूर से उनके क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए आए हैं और ऊपर से वो यहाँ पे एक बंदे को बचाना चाहता है जिसने उसकी मेड के ऊपर अटैक किया और उसे बचाने के लिए वो उन लोगों को भी अपना दुश्मन बनाने को राजी है। क्या वो सच में इसी तरीके से अपने किंगडम की रक्षा करेगा? क्या उसके लिए वो बंदा जो उसके पीछे खड़ा है वो डिजास्टर से भी ज्यादा जरूरी है? इसे वहाँ के जो लोग थे, यानी कि जो हाउ के लोग थे, वही उससे कहने लगते हैं कि जो बंदा गोचंग की मेड के ऊपर अटैक करता है और उसे मारता है तो फिर थर्ड प्रिंस उसे क्यों बचाना चाहते हैं? जिसपे हाउ उसे कहता है कि उसके शब्द काफी ज्यादा क्रूअल है, वो एक जेंटलमैन कैसे हो सकता है? इसपे गोचंग आगे से कहता है कि मैं तो एक जेंटलमैन ही हूँ और मैंने कभी खुद अपने बारे में कुछ कहा ही नहीं, और क्योंकि थर्ड प्रिंस यहाँ पे कुछ कह नहीं पा रहा है तो फिर शायद से हमें यहाँ पे एम्परर यानी कि हाउ के फादर को बुलाना चाहिए ताकि वो इस मैटर को जज कर सकें। अब इसे हाउ को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि इस लफड़े में उसके फादर को क्यों घसीटा जा रहा है, और वो अपनी पावर्स को वहाँ पे रिलीज करते हुए कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। अब यहाँ पे हाउ का लेवल गोचंग से काफी ज्यादा था, दरअसल वो कौशी सुप्रीम रियलम पे था और अब यहाँ पे हाउ सबसे पावरफुल बंदा है। वहीं पे वैंग साओ को काफी ज्यादा खुशी होती है कि अब वो बच लिया जाएगा। वहीं पे सुकिंग भी काफी ज्यादा हैरान होती है क्योंकि यहाँ पे कभी किसी ने बताया ही नहीं था कि यहाँ पे एक ऐसा भी बंदा है जो कि कौशी सुप्रीम लेवल को अचीव कर चुका है इतनी कम उम्र में। वहीं पे हाउ को लगता है कि अब पड़ला उसकी तरफ है और वो गोचंग से कहता है कि ये सारा बवाल उसकी गलती थी, एम्पायर का इसे कोई लेना देना नहीं है, तो फिर उसके फादर को इसमें क्यों घसीटा जा रहा है। हालांकि गोचंग को उसके सुप्रीम कौशी रियलम पे होने से घंटा फर्क नहीं पड़ता था। जिसके बाद वह चुटकी बजाता है तो हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे गोचंग उसी सुप्रीम सील्ड का इस्तेमाल करता है जो वो अक्सर किया करता था। हम देखते हैं कि ऊपर से एक भारी भरकम सील आती है और वो जैसे जैसे नीचे आ रही थी तो फिर ग्रेविटी की वजह से पानी उथल पुथल होने लगता है और इस सुप्रीम वेपन को देख के तो हाउ के पसीने छूटने लगते हैं और उसे समझ में आ जाता है कि ताकत के बीच में भले ही गोचंग उसे कमजोर हो, लेकिन पावर के मामले में गोचंग उससे ज्यादा शक्तिशाली है। अब यहाँ पे ताकत यानी स्ट्रेंथ का मतलब होता है मसल की पावर यानी खुद की पावर जो बॉडी से निकाली जाती है उसको स्ट्रेंथ कहते हैं, और जो बाहर से यूज की जाती है जैसे गोचंग ने यहाँ पे सील का इस्तेमाल किया तो वो पावर हो जाएगी जो कि एक्सटर्नल फोर्स है यानी बाहरी ताकत। जैसे कि एक बंदा अपनी ताकत से दुश्मनों को मारता है तो एक पुलिस वालों को खरीद के। वहीं पे गोचंग हाउ से कहता है कि अभी भी अटैक करोगे। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि कुछ लोग हाउ के फादर को वहाँ पे ले आते हैं तो गोचंग उन्हें डांटता है और उनसे कहता है कि मैंने कहा था कि इन्हें इनवाइट यानी प्यार से लेके आओ, तुम इनकी बेइज्जती क्यों कर रहे हो। वहीं पे हाउ के फादर गोचंग से पूछते हैं कि यहाँ पे चल क्या रहा है, तो गोचंग आगे से बताता है कि कुछ नहीं, बस आप यहाँ पे शो देखिए और एंजॉय करिए। वहीं पे हाउ अब अपने कदम पीछे ले लेता है क्योंकि वो गोचंग से अब जीत नहीं सकता था। वहीं पे वैंग साओ उसे कहता है क्या तुम मुझे छोड़ के जाने वाले हो, लेकिन हाउ उसे कहता है कि अब उसे गिव अप करना पड़ेगा, जिसके बाद वो गोचंग की साइड पे चला जाता है और वो गोचंग से कहता है कि अब इसका मेरे फैमिली और मेरे वर्मिलियन बड एम्पायर से कोई भी लेना देना नहीं है। गोचंग उसे कहता है कि समझदार हो, सिचुएशन को जल्दी समझ गए। वहीं पे गोचंग मन के अंदर सोचता है कि अब मैं इसका इस्तेमाल तुम्हारी वैल्यू कट करने के लिए करूंगा, जिसके बाद तुम्हारे तरफ आगे बढ़ूंगा। इसके बाद वो अपनी सील्ड का इस्तेमाल करता है और उस बंदे को मार गिराता है यानी वैंग साओ को। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है।